मेरे बारे में आप लोग जान लीजे जिन रसायन विज्ञान के अध्यापक से आप अभी पढ़ रहे हो पंद्रह साल से बच्चों को लगातार टॉर्चर करते आ रहे हैं आप देख लीजे यह रैंक्स बताने के लिए काफी हैं और यह बिल्कुल जैन्यून रैंक्स हैं यह नहीं के यूट्यूब पे आए बच्चो एक एक बच्चा चाहे वो नाइन्थ हर्षवर्धन अगरवाल टेंथ राजदिवेदी फोर्टींथ मनन अगरवाल चाहे यहां पर टू फोर सिक्स नाइन यह सिक्स यह साई आदित्या टेंथ रजान अब्दुल रजान फारुकी यह सब वो बच्चे हैं जो लाइव में नहीं बेटा मतलब एक साल नहीं कम से कम डेड़ साल या दो साल मुझसे पढ़े हुए हैं आगे बढ़ते हुए फटा फट से हंडेड प्लस केवी पीवाई सेलेक्शन साथ में बच्चो टैन प्लस आईसी एच्चो रिजल्ट इसक कोई help चाते हो है राबता करना चाते हो तो आप किस पेर बच्चो आप जानते हो यह साइन क्या बताता है देख लीजे जरा एक बार इंस्टाग्राम कहते हैं इसको यहां पर आप उससे जुड़ सकते हो आगे बढ़िए फड़ा फट से यहां पर देखे टेलीग्राम पे बच्चो every Sunday there is a test इसके अलावा DPPs and modules भी शेर कर रहा हूं कोई question आप से नहीं बनता है तो आप यहां पर शेर कर सकते हो t.me slash chemistry atje chemistry atje chemistry atje यहां पर आप शेर कर सकते हो चलिए जल्दी से आगे बढ़ेंगे इसके अलावा देखे यहां पर अभी 38,000 बच्चे almost follow करते हैं 25 classes में मैं complete कराऊंगा आपको आगे बढ़ते हुए जल्दी से अगर आप प्लस पे आना चाहते हो तो देखे प्लस पे आपके लिए बहुत सारे batches नहीं started है जैसे आज coordination compound का batch start हुआ है तो join कर सकते हो इसके अलावा emerge batch जो 11th standard वाले बच्चों के लिए है वो आप join कर सकते हो live class environment है यहां पर यानि आपको live classes दी जाती है साथ में देखे live polls और leaderboard में आपको यह पता चल जाता है कि आप अंधो में काना राजा तो नहीं है हजारों बच्चों में आप कहां stand करते हो माल लिए आप बहुत अच्छा कर रहे हो लेकिन हजारों बच्चों के साथ competitive atmosphere में doubt solving session हर तीन lecture के बाद 1,2,3 हर तीन lecture के बाद every fourth lecture is taken as DCS, DCS का मतलब होता है doubt clearing session जहां पर आप अपने सारे doubt line लगा के पूछ सकते हो बच्चों वहीं पर clear किया जाएगा, कोशिस की जाते है कि हर बच्चे के doubt उसी दिन clear कर दिये जाएं, यानि इतनी high frequency के साथ DCS रखे गए है साथ में two way communication है teacher के साथ जिसमें आपका improvement तैह है, आगे बढ़ जाएए अपनी performance को analyze करने के लिए weekly test series है जिसे मैं नहीं बनाऊंगा, अगर आप मेरे batch में पढ़ रहे हैं तो ये weekly test series किसी और की होगी, ताके आपको पता चल जाए उसी topic पे कितने different questions बन सकते हैं, कोई और teacher अ इनका अगर आप फायदा उठाना चाहते हो तो जल्दी से plus पे पहुंच जाएए, ये आपके लिए एक offer है बच्चो, one year पे two months और two year पे three months extra subscription आपको दिया जा रहा है, ये सिर्फ आज आज के लिए valid है, यानि आज रात बारा बज़े तक ये offer valid है, ATJ code के साथ में आप आई पे आपको maximum possible discount मिलेगा, यानि आप two year subscription लेंगे, तो आपको ये fee आप देखेगा लगबग लगबग 2100 रुपीज पर मन्त पड़ेगी सारे subjects के लिए, और multiple educator की classes आप attend कर सकते हो, जबकि आप one year लेंगे, तो आपको थोड़ा two triple eight पे जाएगा ये, आप one point five year subscription भी ले सकते हो बस code याद रखिएगा, ये रहेगा आपके लिए code, इस code से आप IIT को देंगे, चलिए, आगे बढ़ते हैं फटावट से, ये तो राइमिक होगी है सर, तो अब हम kinetic theory of gases की बात करते हैं, कितने बच्चे ऐसे हैं जिने kinetic theory of gases में problem होती है, इमानदारी से चलिए, अब थोड़ होते हुए ही share कर देता हूँ, so this is, ये हमारे part पे है, this is our mistake बच्चो, I accept that, कि ये हो जाना चीए था, क्यों नहीं किया, ये मैं एक बार बात करूँगा जरूर, तो PDF, L4 की PDF मैंने आपके साथ अभी share कर दी है, live session में, ठीक है ना, and I'm so sorry for the inconvenience caused, ऐसा नहीं होना चीए, ठीक है ऐसा नहीं होना चीए, कि PDF आपको उसी time पे मिल जानी चीए, तो चलिए, ये हमारी तरफ से problem है, और ये छोटी मोटी management की problems, issues आ जाते हैं, वो सकता है, जिनको duty दी गई हो, he was not keeping well, this may happen, तो चलिए जल्दी से आगे बढ़ेंगे बच्चो, मिली आपको PDF जल्दी से बता पढ़ा फट से यहीं पर पहले PDF मिल चुकी है नहीं ग्रूप में, तो यहां पर जल्दी से एक मिनट लगता है PDF को share करने में, what is the purpose of studying through questions of J, तो बेटा at NCRT level, बेटा J NCRT level पे कभी भी नहीं होता है, J main भी NCRT level पे नहीं होता है, J advance तो भूली जाईए आप लोग, तो चलि mentor, we are always there, आपकी problem को solve किया जाएगा, तो KTG में कितने बच्चों को problem आती है, बच्चों, जल्दी से बोलिए, मेरा strong है KTG, बहुत बढ़िया बेटा, तो चलो, अब हम यहां से शुरू करेंगे, kinetic theory of gases, जिनका strong है, और strong हो जाएगा, कुछ तो नया सीखने को मिलेगा, पक् 80 Kelvin, is 1.6 times of the rate of effusion of sulfur dioxide at 300 Kelvin, molecular mass of the gas X is, बताइए जल्दी से X का molar mass क्या होगा, यह रहे आपके सामने options, जल्दी से start कर लिजेगा बच्चों, जोश बिल्कुल high रहने चीए, क्योंकि यह जो topic है, यह J का hot favorite है, तो जल्दी से आप मुझे बताइए, फड़ा फड़ से, आप पहल बार पढ़ रहे हैं बेटा, तो कोई issue नहीं है, Mr. Sand, बहुत slow पढ़ाऊंगा आपको, और बहुत basic level से पढ़ाऊंगा, yes, चलिए जल्दी से आगे बढ़ेंगे बेटा, daily basis पे updates नहीं आ रही है, बोर्ड के बारे में, अभी तक तो बोर्ड जुलाई में ही है, अब वो जु It will definitely come very soon, तो आप जल्दी से आगे बढ़ते हुए, गौतम ने बोला है, B, सुमित ठाकुर ने बोला है, C, इसके अलावा सौम्य दित्या ने बोला है, B, बहुत सारे बच्चे, शिवम कुमार बोल रहे है, A, इसके अलावा और भी बहुत सारे बच्चे लगातार answer दे रहे है, चलिए, जल्दी से आगे बढ़ते हुए, बात करेंगे इसके आगे की, तो ये रहा घंटी बजने वाली है, चलिए, अब घंटा बच्चो का है, ध्यान से देखे, हमारे पास हमें पता है, rate of diffusion is directly proportional to, क्या होता है, बच्चो, फड़ा-फड से बताईए, directly proportional to root T by M, कितना आप लोगों को ये formula तो मैं बताई चुका हूँ पहले ही, तो इस formula को use करते हुए, आप लोगों के लिए क्या आजाएगा, rate of diffusion of x, rate of diffusion, effusion of unknown gas x is 1.5, 1.6 times, तो rate of effusion of SO2, sulfur dioxide, is equal to, आजाएगा, under root of, under root of Tx, into MSO2, upon नीचे आजाएगा, TSO2, into Mx, तो हमें Mx निकालना है, तो निकाल लीजे यहाँ से, आप ये हमें ratio दिया गया, 1.6, तो 1.6 is equal to क्या आजाएगा, हमारे पास बच्चों जल्दी से बताईए, 1.6 is equal to आजाएगा, under root of, under root of Tx, यानि unknown gas का temperature रख दीजे, 480 Kelvin, upon, नीचे, SO2 का temperature रख दीजे, 300 Kelvin, into, mass of SO2, कितना हो जाएगा, 64, upon mass of X, तो यहाँ से Mx आजाएगा, बच्चों, Mx is equal to आगया, 40, कितना आगया, Mx is equal to 40, तो answer हो जाएगा, A, कितने बच्चों ने A answer दिया था, आप में से, जल्दी से बताईए, कितने बच्चों ने आप में से, yes, तो यहा always better, it is better late than never, तो चलिए, जल्दी से आगे बढ़ेंगे, ओमकार, पड़ा फट से बताईए मुझे, यह बात आप लोगों को, clear सब लोगों को, के यह कैसे आया है, यहाँ पर देखे, answer is A, A आजाएगा answer, यानि 40 answer आजाएगा, तो बस यह करना था, आपको, that's it, और यह formula मैं आपको कल करा चुका था, तो जल्दी, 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 तो next point पर आएंगे, बचो, yes, you are correct, बेटा कविशना, चलिए, जल्दी से आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे, kinetic theory of gases, यह है क्या, बहुत सबसे पहले आपको यह तो पता हो, कि kinetic theory of gases क्या होती है, हमें इसकी जरूरत क क्या है, what is it, यह है क्या, तो यहाँ पर देखिए, kinetic theory of gases, it relates, यह relate करती है किसको बच्चो, macroscopic properties of gases, macroscopic properties कौन-कौन सी होती है, temperature, pressure, kinetic energy, etc, तो यहाँ पर देखिएगा, internal energy, वगयरा वगयरा है, तो एक बार फिर से देख लीजे, it relates, macroscopic properties of gases, like pressure, इसके अलावा temperature है, इसके अल वालिम है, साथ में internal energy है, इन चारो properties को यह किसके साथ relate कर देता है, it relates to microscopic properties, यानि जो macroscopic level पे properties है, जैसे velocity or speed of molecules, example, जैसे motion of atoms or molecules, यानि speed of molecules, यानि इन चारो को speed of molecules से relate कर देती है, इसे कहा जाता है, kinetic theory of gases, यानि इस theory का फायदा क्या है, बच्चो जल्दी से बताई यह, यह relate कर देता है, macroscopic को microscopic से, macroscopic properties को आप से पुछा जाएगा, what is the use of, why do we need kinetic theory of gases, तो kinetic theory of gases को क्यों use करते हैं, because it relates macroscopic properties of gases to microscopic properties of molecules, like वो कैसे move कर रहे हैं, वो कितना move कर रहे हैं, 2D में move कर रहे हैं, के 3D में move कर रहे हैं, उनकी speed क्या है, उनकी translational kinetic energy कितनी है, एक particular domain में कितने molecule होंगे, यह सारी बाते कोन बताता है, KTG बताता है, clear बिल्कुल, जल्दी से बोलिए बच्चो, यहाँ पर हमारे पास, बेटा अभी सेम है, रितू अभी सेम है, तो जल्दी से, clear बिल्कुल, अब देखो जरा एक बार अब यहाँ से detail में जाएंगे, छोटी छोटी बातों पर focus करेंगे, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, kinetic theory of gases है क्या, तो kinetic theory of gases को propose करने के लिए, कुछ points को assume किया गया है, वो कोन-कोन से points हैं जिनको assume किया गया है, देखो, सबसे पहला point, अग ग्यास, यानि कोई भी ग्यास ह यानि gas के अंदर क्या होते हैं, छोटे छोटे spherical यानि आप जानते हो ना football shape के, sphere shape के, sphere shape के particles होते है, called molecules of the gas, which are identical in shape and size, इनका mass भी सेम होता है, इनकी shape भी सेम रहती है, इनका size भी सेम रहता है, यानि इनका diameter सेम रहेगा, यानि volume सेम रहेगा पार्टिकल का, और इनका mass भी सेम आगे बढ़ जाईए, दूसरा, यानि second, ये first assumption था, second assumption was, the volume occupied by the gas molecules is negligible in comparison to that of, to the total volume of the gas, मतलब total volume of gas के comparison में, gas के एक molecule का volume क्या हो जाएगा, बच्चो, zero हो जाएगा, मतलब, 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 V gas, V gas, minus V molecule, V gas minus V molecule, is equal to कितना हो जाएगा, बच्चो, जल्दी से बताईए, मुझे यहाँ पर, इस assumption का मतलब क्या हो जाएगा, V gas minus V molecule, is equal to कितना होगा, comment section में लिखुआ, थोड़ा slow चलेंगे यहाँ पर, क्योंकि यह आगे tough है, जल्दी से बताईए, यहाँ पर कितना हो ज कितना होगा यहाँ पर, जल्दी से बतादो बच्चो, तो चा जाओ आप लोग, फड़ा फट से बताईए, is equal to कितना होगा, is equal to हो जाएगा, V gas, कितना हो जाएगा, यह V gas हो जाएगा, क्यों, क्योंकि यह भाई साब 0 है, यह 0 है, this is nearly equal to 0, यह तो 0 है ना, तो आप V gas में से molecule का volume घटाएंगे, तो वापस क्या आएगा, V gas ही आएगा, क्योंकि यह 0 है, आगे बढ़ जाएए, next point, पढ़िए, for an ideal gas, एक ideal gas के लिए, volume of the ideal gas molecule, volume of the ideal gas molecule is assumed to be 0, क्या माना गया उसको, exactly 0, यानि volume of molecule को अपन 0 मान कर चलेंगे, यानि इसका मतलब क्या हुआ, अगर volume को हमने 0 इसका मतलब एक पूरे container के अंदर, gas molecule, इसका मतलब आप समझे बच्चो, इसका मतलब आप समझेगा, अगर मैंने बोला है बच्चो, अगर मैंने बोला देखो, दो condition आप यहाँ पर assume करके चलो, आपके दिमाग में ये imprint create होना चाहिए, कि हमारे पास दो gas molecule है, एक A है और ए देखो बच्चो, एक बार हमने क्या ले लिया, real condition, एक बार हमने क्या ले लिया, real condition ले ली, यानि real condition और एक बार हमने ले ली ideal condition, तो आप देखो, real condition में, यहाँ पर देखो, यह total volume V है, यह total volume V है, तो real condition में क्या होगा, A के लिए कितना volume available होगा, A के लिए कितना volume available होगा, A क Yes or No बताइए मुझे जल्दी से Volume Available जिसमें वो घुमी घुमी कर सकता है Volume Available for A Volume Available for A कितना हो जाएगा V-VB और B के लिए कितना होगा बच्चो Available B के लिए कितना Available होगा V-VA ये क्या होगा This will be Volume Available for Volume Available for किसके लिए बच्चो Available for A, B ये B के लिए Available होगा अगर Real Condition है तो Real Condition है तो A, B के भीतर से पास नहीं हो सकता और B, A के भीतर से पास नहीं हो सकता मतलब A cannot penetrate B और B cannot penetrate A ये बात समझ में आई या नहीं जल्दी से बताइए कि सर बात बिल्कुल क्लियर है ये बात आप देखिएगा जल्दी से तो यहाँ पर हमारे पास बेटा सरीन मोल कोंसेप्ट बेटा रिडॉक्स पांचवा चैप्टर है NCRT में क्यामिकल बांडिंग के बाद रिडॉक्स पढ़ाय जाता है मैं टॉपिक छोड़ के नहीं पढ़ाता हूँ प्लीज ट्राइन इंडेस्टेंड आट आप उसे लाइक करें डिसलाइक करें वो आपका प्रेरोगेटिव है यहाँ पर मैं आपको इमानदारी से बढ़ाऊंग वी अवेलेबल कितना हो जाएगा डिल कंडीशन में बच्छो दट विल इकल टूवी क्यों क्योंकि वी ए बराबर क्या हो जाएगा वी बी और टेट विल इकल टूज रो इसका मतलब एक है एक के लिए भी पुरा मॉलीकूल का वालुम पूरे कंटेनर का वालुम तो यहाँ पे free volume कम है, यहाँ पे free volume ज़ादा है तो ideal case में free volume क्या होता है बच्चों जल्दी से लिखे ideal case में free volume कितना होगा, volume of container ही होगा free volume is equal to volume of container हो जाएगा free volume is equal to volume of container हो जाएगा are we clear क्यों? gas के molecule का volume 0 है बही एक कमरे में मैं बैठा हूँ और कोई और बैठा है अगर हम ideal है तो क्या होगा मेरे लिए कमरे का volume पूरा available है क्योंकि हमारा अपस में volume zero है और अगर हम real है तो क्या होगा मेरे लिए total volume total volume available और motion मेरे movement के लिए कितना हो जाएगा कमरे का volume minus उसका volume जो भी बैठा हुआ है तो ये बात याद रखेगा हमें एक दूसरे के अंदर से पास तो हो नहीं सकते penetrate करके निकल गए तो ये याद रखने वाली चीज़ है चलो आगे बढ़ेंगे जल्दी से तो पेटे equivalent concept आता है equivalent concept comes in redox reactions and that will be taught in redox reactions only mole concept में कभी equivalent concept नहीं आता ट्राइ करके देखेगा आप किसी भी book में even NCRT में भी देखे नहीं होगा चलिए next पे आजाओ तो यहाँ पर देखो आप अपने teachers पे पूरा भरोसा रखे चलोगे तभी तो बात बनेगी बच्चे तो for an ideal gas इधर देखेगा एक ideal gas के लिए the volume of the molecule is zero next point पे आजाते है the gas molecules gas molecules are always in brownian motion इसे कहते हैं बच्चो क्या बोलते हैं भुरा गती यानि brownian motion एक random motion में होता है जिधर मन आया उधर दोड लेते हैं यानि ये बिलकुल बच्चो की तरह है gas molecules भी जो मन में आया है बस शुरू कर दिया तो यहाँ पर देख लीजेगा gas molecules are always in brownian motion क्या बोलते हैं इसे बच्चो जल्दी से बोलिएगा b-r-o-w-n-i-a-n brownian motion इसे brownian motion कहा जाता है तो एक बार फिर से देखेगा ये brownian motion में है and collide with each other ये एक दूसरे के साथ क्या करते है बच्चो collide करते है they collide with each other gas molecules and with the wall of the container ये wall of the container के साथ भी collide करते है next point पर आईए the total kinetic the total energy of the gases is only kinetic इसका मतलब total energy is equal to क्या हो जाएगा kinetic energy there is no potential energy यानि potential energy क्या है बच्चो zero है यानि gas की potential energy zero होती है सारी की सारी energy क्या है kinetic energy है यानि gas molecule के पास जो भी energy होगी वो speed की वज़े से होगी gas के पास सारी की सारी energy क्या है बच्चो काइनेटिक energy है potential नाम की कोई energy gas के पास नहीं होती है ये सब के सब क्या है assumptions है इन में से कुछ assumptions रही है कुछ बाद में गलत प्रूव हो गए चलिए, next point पे आते हैं इधर देखे, अब यहाँ पर हमारे पास the pressure of the gas अब यह पूछा गया कि gas का pressure क्यों होता है भाई तो gas का pressure क्यों होता है pressure of the gas is due to pressure of the gas is due to these molecules molecular collisions among themselves and with the wall of the container, gas molecule क्या कर रहे है बच्चो, खुद के साथ भी collide कर रहे है और दिवार के साथ भी collide कर रहे है, तो rate of change of momentum आएगा rate of change of momentum कोई क्या कहते है बच्चो, force कहते है force per unit area pressure आजाएगा, आगे बढ़िए these collisions are perfectly elastic in nature, मतलब energy before and after the collision remains same, next point पे आओ, molecular attractions, molecular attractions, मतलब यह समझ गए आप लोग बच्चो, इधर देखिए, अगर कोई भी gas molecule है, अगर कोई भी gas molecule है बच्चो, वो यहाँ पे आकर टक्कर मारेगा, यह wall है, इस wall पे आकर टक्कर मारेगा, इस wall पे आकर उसने collide किया, ऐसे जब collide ऐसे किया और वापस ऐसे गया, तो gas molecule क्या करेगा बच्चो, ऐसे आएगा, तो यह किस momentum से आएगा, mu से आएगा जब ऐसे minus mu से, जब जा रहा था, ऐसे तो किस से जा रहा था, mu से जा रहा था, तो हमारे पास rate of change of momentum कितना हो जाएगा बच्चो, निकाल is equal to आजाएगा, f upon a यानि pressure is equal to क्या हो जाएगा force upon area, this is called rate of change of momentum per unit time, per unit area इसे कहा जाता है pressure, तो pressure किस की वज़े से होगा, collision की वज़े से होगा, जिसमें momentum change हो रहा है collision की वज़े से होगा, जिसमें momentum क्या हो रहा है, change हो रहा है, 2 mu होगया ना, change के साथ तक्कर मारता है, वहीब gas molecule है, ऐसे जा रहा है चला हुआ, तक्कर मारी, यहाँ पर वापस मुड़ गया ऐसे जैसे ही वापस ऐसे मुड़ा, तो direction बदल गई, तो momentum बदल गया, momentum बदल गया, इसका मतलब क्या हुआ हुआ हमारे पास अगर इधर momentum P था, तो इधर minus P हो जाएगा, तो change in momentum कितना हो जाएगा, 2P हो जाएगा तो यहाँ पे, dal P is equal to 2P आ जाएगा, तो momentum change हो रहा है तो momentum change per unit time निकाल लेंगे force आ जाएगा, उसे force कहते हैं definition से, और उसे अगर area से divide कर दिया, तो pressure आ गया बोलो जल्दी से बात clear या नहीं random motion मतलब zigzag motion, random motion का मतलब होता है, ऐसे move कर रहा है देखिए, एक gas molecule कैसे move कर रहा है random motion का मतलब क्या होता है बच्चों ये देख लीजेगा, random motion का मतलब, एक gas molecule ऐसे move कर रहा है, यहाँ पे तक्कर मारी gas molecule ने, यहाँ से तक्क्रमारी यू गया मतलब ग्यास मॉलीक्यूल जिग्जाग मोशन में रेंडम मोशन में इस तरह से मोशन कर रहे हैं जिधर भी जा रहे हैं तक्क्र मार रहे हो और क्या कर रहे हैं अपनी डिरेक्शन चेंज लगातार कर रहे हैं इसकी वज़े से प्रेशर होता है तो यह आपको अगर मैं बोलो तो दिखा दू एक बार जल्दी से बोलिएगा sequential and parallel reactions बेटा ये तो chemical kinetics का पार्ट है तो चलिए अब next point पर आ जाईए बच्छो next point को देखो molecular attraction molecular attractive forces are negligible मतलब they do not attract or repel force of attraction क्या होता है zero in fact for an ideal gas attractive forces forces or repulsive forces are equal to zero मतलब gas molecule ना तो एक दूसरे को attract करते हैं पास लाने की कोशिस करते हैं ना एक दूसरे को दूर ले जाने की कोशिस करते हैं मतलब there is no attraction no repulsion यानि उन्हें पास लाने से और दूर ले जाने पे energy change नहीं होगी बात clear है तो बताईए जल्दी से के सर बात clear है चलिए आग Newton laws of motion are applicable on the motion of gas molecules ये बात आप note कर लीजिएगा बच्चो इट इस very important आगे बढ़ते हुए effect of gravity is negligible on the molecular motion यानि there is no effect of gravity on particles gas molecule के ओपर gravity का कोई impact नहीं होता यानि negligible होता है sedimentation कभी नहीं होगा यानि वो settle down कभी नहीं करेंगे तो ये बात आप याद रखेगा चलो अब बढ़ते हैं देखो gas molecule कैसे move कर रहे हैं आप एक बार देखे आपको शायद समझ में आएगा इस जिफ के थूँ तो ये clear visualization है जल्दी से देखे कि gas molecule कैसे move कर रहे हैं फटा फट से देखेगा और बताइए बच्चो जल्दी से देखकर आप मुझे बताइए कि gas molecule कैसे move कर रहे हैं देखो gas molecule random motion का मतलब यह है देख लीजे दे आर कॉंटिन्यूसली कोलाइडिंग यह कोलाइड कर रहे हैं इस वाल के साथ भी इस वाल के साथ भी इसके भी इसके भी तो probability factor से क्या हो जाएगा इकव़ कोलिजन लेके चलेए तो आप देखो अगर मैं इसे x-axis माल लूँ मैंने क्या माल लिया x-axis है यह मैंने माल लिया y-axis कौन सी है y-axis और यह मैंने माल लिया kोन सी x-axis यह कौन सी x-axis तो आप देखिway molecule की velocity बच्चो नहीं सिटी मैंने माल लिया यू है तो इसके तीन कंपोनेंट हो जाएंगे बच्चो, y-axis के अबाउट कितनी हो जाएगी? u-y, x-axis के अबाउट क्या अलोंग क्या हो जाएगी? u-x और z-axis के अलोंग क्या हो जाएगी? u-z clear है ना? तो इसका resultant कितना आजाएगा? मुझे बताइए जल्दी से इसका resultant कितना आजाएगा? तो हमारे पास इसका जो resultant है mu-r, जो u-r होगा, mu नहीं, u, तो u-r कितना आजाएगा बच्चो? जो resultant होगा, u-r, that will be equal to, that will be equal to under root of, कितना हो जाएगा बच्चो? u, x का square plus u, y का square, plus u, z square by 1, तो ये हो जाएगा हमारे पास, जल्दी से बताईए, ये बात आप लोगों को clear है या नहीं? फटाफट से बताईए, ये बात आप लोगों को clear है, भई, एक gas molecule, x-axis के about भी जा रहा है, y के about भी जा रहा है, z के about भी जा रहा है, तो तीनों के लिए, क्या आप लोगों को clear है ना, vectors में ये तो बिल्कुल basic है, ये तो basic vectors है जो आपने पढ़ा होगा, तो जल्दी जल्दी जल्दी, तो यहाँ पर what is क्यूँ, बेटा क्यूँ कहाँ पे है याँ? मैंने क्यूँ कहाँ लिया है, क्यूँ नहीं ये किया था, otherwise I don't like doing these sessions, के वोर्स तब होगा, ये तब होगा, टीचर को टीचर रहने दे news anchor ना बनाएं आप लोग, प्लीज मेरी आप से request है, चलिए, वरना तो ये comments मैं बंद करूँगा, आपके जायज comments भी नहीं देख पाऊंगा, ठीक है ना, आई, देखे मैं सिर्फ उन बच्चों के लिए पढ़ा रहा हूँ, जो J को वाकिक qualify करना चाहते हैं, यहां तक की बात बिल्कुल clear है, अब देखे, अब हमारे पास बच्चों, हमने माल लिया यहां पर kinetic gas equation एक बार देखे, मैंने माल लिया मेरे पास एक molecule है, जो UX velocity से, UX speed से move कर रहा है, किदर move कर रहा है X axis के about, UX से move कर रहा है, यह वाला molecule है किससे move कर रहा है, बच्चों, जल्दी से बोलिए, UX से move कर रहा है किससे move कर रहा है, UX से move कर रहा है, किदर X axis के about, तो X axis के about, कितने कितने faces होंगे बच्चो एक तो ये face है इसे मैंने मान लिया face A है एक ये face होगा B Y axis के about दो face होंगे ये हो जाएगा और ये हो जाएगा Z axis के about दो face हो जाएगे एक सामने वाला और एक पीछे वाला तो बताइए मुझे जल्दी से ये आपको clear है तो UX speed से जा रहा है यहाँ पर जाके टक्कर मारेगा तो kinetic gas equation according to KTG according to KTG kinetic gas equation according to kinetic gas KTG तो kinetic यहाँ पर देखेगा theory of gases क्या जाएगा हमारे पास P P is equal to क्या है बच्चो pressure of gas P is equal to क्या है बच्चो जल्दी से बोलिए pressure of gas P is equal to क्या है pressure of gas V is equal to क्या है volume volume of container derivation भी किया जा सकता है इसका लेकिन time waste है वो नहीं कर रहे हैं इसलिए V is volume of container तो यहाँ पर हमारे पास क्या जाएगा यहाँ पर हमारे पास यहाँ पर देख लीजेगा बच्चो N is equal to क्या है number of number of gas molecules number of gas molecules number of gas molecules यह N है number of gas molecules N है तो हमारे पास V ध्यान से देखे बच्चो V RMS U RMS U RMS is equal to क्या है बच्चो please note down is equal to U U X square plus U Y square plus U Z square this तो यहाँ पर देख लीजेगा this is upon यहाँ पर देख लीजे यह हमारे पास क्या है U RMS तो अब क्या हो जाएगा हमारे पास इक्वेशन क्या जाएगी PV is equal to 1 by 3 M N U X U square U क्या है हमारे पास देखेगा जरा एक बार please note down यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास बच्चो P pressure of gas है derivation किया जाए यह clear है यह चीज तो PV is equal to NRT से P pressure of gas है P क्या है हमारे पास pressure of gas V क्या है volume of container V क्या है बच्चो volume of container V क्या है volume of container M क्या है mass of gas molecule M क्या है mass of each gas molecule आगे बढ़ जाएए M क्या है number of gas molecules और U क्या है root mean square speed root mean square speed आप में से कितने बच्चों को मालूम है क्या होता है जल्दी से बोलिए derivation नहीं करूंगा don't worry तो यहां पर देखो जड़ा एक बार तो हमारे पास क्या आजाएगा बच्चों हमारे पास आजाएगा PV P into V is equal to आजाएगा 1 by 3 यह आजाता है PV is equal to 1 by 3 into M M क्या है mass of one gas molecule एक gas molecule का mass है into N क्या है इदर देखेगा यह URMS क्या होती है नाम से ही पता चल रहा है हलाकि हलाकि आपको नाम से ही पता चल रहा है लेकिन कोई problem नहीं देखे अगर हमारे पास एक container है please note down एक container हमारे पास हमें दिया गया है तो अब इस container में एक gas तो होगी नहीं हजारों molecule होंगे और वो अलग-लग speed से move कर रहे होंगे तो यहाँ पर देखो इस container के अंदर मैंने मान लिया के हमारे पास N1 molecule है जिनकी velocity क्या है U1 हमारे पास N2 molecules है जिनकी velocity क्या है U2 हमारे पास N3 molecules है जिनकी velocity क्या है U3 and so on तो हमारे पास एक चीज़ तो हमें clearly दी गई है N1 प्लस N2 प्लस N3 प्लस डॉट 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 इस उकल टू एम यह तो हमें दिया गया है given है यह हमें given है तो हमारे पास U, R, M, S क्या हो जाएगी root यहाँ पर देखेगा root mean square speed root mean root mean root mean square speed square speed क्या हो जाएगी बच्चो यह क्या हो जाएगी root mean square speed क्या हो जाएगी इसे कहा जाता है speed का मतलब होता है U और R का मतलब होता है root M का मतलब होता है mean S का मतलब होता है square U, R, M, S is equal to क्या हो जाएगी बच्चो square root of कर लिजे देखे definition से लिखे square root of mean of mean of का मतलब क्या आ जाएगा and squares of individual velocities तो यहां से कितना आ जाएगा हमारे पास n1 u1 का square plus n2 u2 का square plus n3 u3 का square this is called root mean square speed इसे कहा जाता है root mean square speed एक बार फिर से देख लिजे एक gas के container के अंदर धेर सारे molecule होंगे जो अलग-अलग speed से move करेंगे yes you heard it right तो एक की velocity मैंने माल दी n1 की velocity कितनी है u1 या speed कितनी है u1 n2 की कितनी है u2 n3 की कितनी है u3 तो हमारे पास total molecules कितने दिए गए हमें n तो n1 plus n2 plus n3 dot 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 सब जोड के n हो जाएगा तो यहां से हमारे पास root mean square speed by definition low क्या हो जाएगा square root of mean of squares of velocities is called root mean square speed बताएगे जल्दी से clear या नहीं फटा फट से देखो नाम ही बता रहा है अगर किसी का नाम इमानदार है तो सबसे पहले आप क्या सोचते है रिमानदार होगा root mean square speed chemistry में यहां पर कोई chemical लोचा नहीं है जल्दी से देखेगा यानि square root of mean of squares of speeds of individual molecules is called URMS it is the किसी भी given temperature पे यह क्या होती है यह सबसे ज़्यादा velocity possible होती है जल्दी से बताइए बच्चो clear ना यह देखो अब यहां से आगे बढ़ते हुए तो हमारे पास क्या आगया PV is equal to 1 by 3 MN into URMS का square this is called अब एक mole के लिए यह कितने molecules के लिए बच्चो this is applicable यह किस के लिए applicable है अगर मैं आप से बात करूं तो यह किस के लिए applicable है for बताइए जल्दी से for N molecules कितने के लिए है यह for N molecules N molecules के लिए यह होगा तो हमारे पास N molecules के लिए यह अगर है तो क्या हो जाएगा बच्चो जल्दी से देखो please note down please note down for one molecule एक molecule के लिए for one molecule for one molecule एक molecule के लिए क्या आजाएगे हमारे पास P into V is equal to आजाएगा बच्चो लिखे मेरे साथ में is equal to आजाएगा 1 by 3 into आजाएगा M V R M S का square क्या आजाएगा V R M S का square this is for one molecule ये एक molecule के लिए है ठीक है न पॉर ये पहला case हो गया दूसरे case में देखिए for N molecules N molecules के लिए और N molecules N molecules के लिए कितना आजाएगा बच्चो जल्दी से बताइए N molecules के लिए कितना हो जाएगा N से multiply कर लीजे कितना आजाएगा PV is equal to 1 by 3 M mass of one molecule into N ये क्या आजाएगा हमारे पास number of particles into U R M S का square अब हम बात करेंगे ये आगया हमारे पास N molecules के लिए अगर 1 mole के लिए बात करेंगे तो क्या हो जाएगा बच्चो C part for 1 mole, 1 mole के लिए 1 mole के लिए बच्चो जल्दी से बताइए 1 mole के लिए क्या हो जाएगा हमारे पास 1 mole के लिए N will be equal to N A 1 mole के लिए N will be equal to N A also, note कीजेगा, also यहाँ पर देखो M into N क्या हो जाएगा बच्चो हमारे पास M into N A is equal to molar mass this will be equal to molar mass पठको वैल्यू ओन पठकिंग दी वैल्यू हमारे पास आजाएगा PV is equal to आजाएगा 1 by 3 into capital M मतलब molar mass into URMS का square तो यह बात आप नूट कर लिजेगा काइनेटिक गैस एक्वेशन तीन अलग-अलग condition में पहला एक molecule के लिए दूसरा N molecules के लिए और तीसरा एक mole के लिए ठीक है जल्दी से देखिए तीन equation है एक molecule के लिए एक किसके लिए बच्चो N molecules के लिए और तीसरा एक mole के लिए कोई बात समझ में ना आई हो तो comment section आपके लिए open है और मैं अभी उसे पढ़ रहा हूँ जल्दी से बताइए बच्चो तो ये बहुत simple है पलग गुपता thank you very much चलिए तो यहाँ पर हमारे पास बच्चो derivation बिटे ये बहुत easy-peasy है तो यहाँ पर देखिएगा बिटा तो ये बहुत easy-peasy है तो ये रटने वाली तो है ही नहीं इसमें कोई चीज समीर there is nothing to cram about इसमें कुछ भी cram करने वाली चीज है ही नहीं तो यहाँ पर आप rate of change of momentum निकाल लीजिए rate of change of momentum per unit area निकाल लीजिए that will be pressure pressure is equal to आ जाएगा 1 by 3 mn vrms square तो ये बिल्कुल simple funda है इसमें कोई रटने वाली चीज नहीं है तो जल्दी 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 ये आप देखो जड़ा एक बार फटा फट से तो यहाँ पर हमारे पास derivation बेटे देखो हर चीज का derivation अगर आप बोलोगे कि ideal gas equation का derivation करा दो तो उसमें कोई problem नहीं है लेकिन time का bad investment है वो तो कहीं कराया नहीं जाता है इसलिए उसको नहीं कराया तो यहाँ पर देखें still clear होगा एक molecule के लिए ये है n की value 1 रख सकते हो ना बच्चो n की value क्या रख सकते हो आप 1 रख सकते हो या नहीं जल्दी से बताईए एक molecule के लिए n की value हमारे पास n की value हमारे पास 1 रख सकते हो या नहीं इस equation में यहाँ पर देखें इस equation में n की value 1 नहीं रख सकते ह boca n का मतलब number of molecules है एक molecule and molecules avocado number molecules तीनी तो फंडे हैं बस तो जल्दी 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 तो यह value अगर आप यहाँ पे नहीं रख सकते हैं तो यह वाकई difficult है फिर तो यह वाकई difficult है बच्चो चलिए आगे बढ़ेंगे जल्दी से क्योंकि अभी यह equation आ रही है अब हम बात करने लगे फटा फट से अब हम इसके आगे बात करेंगे तो यह बात आप लोगों को बिल्कुल clear यहाँ पर अगर किसी को कोई भी doubt है इस वाले में तो आप मुझे पूछ लीजे जल्दी से ताके हम आगे बढ़ जाएं तो thank you very much जल्दी से आगे बढ़ते हुए बच्चो तो यह बहुत easy-peasy है तो यही तो value रखी है मैंने एक बार n क वैल्यवन रख दी एक बार n की वैल्यवन रखी एक बार n की वैल्यू अवगेड्र नंबर रख दी अवगेड्र नंबर पार्टिकल के मास को क्या कहते हैं अवगेड्र नंबर पार्टिकल के मास को कहा जाता है मोलर मास यहां से देखो यह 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 जल्दी से बात हाँ, derivation is very easy, derivation easy है, मैंने यह नहीं बोला, difficult भी होता तो क्या problem होती, derivation बहुत easy है, the problem is, कि वो derivation मैंने आपको बता दिया कैसे करना है, rate of change of momentum निकाल लो, उसे per unit area से divide कर दो, हो गया derivation, चलो, आगे बढ़ते हैं जल्दी से, अब बात करेंगे, यहाँ पर देखो, अब देख अब थोड़ा सा समल गें, क्योंकि यहाँ से आपको एक नई दिशा मिलने वाली है, there will be next level, please note down, यहाँ पर देखो, इस molecule के, इस डब्बे के अंदर, इस डब्बे के अंदर, बच्चो नाच रहा है, बंदर, तो यहाँ पर देखेगा, मैं नहीं नाच रहा हूं, बंदर न container, इस container के अंदर क्या है, बच्चो, gas molecules है, क्या है, gas molecules है, अब gas molecules कितने है, मैंने माल लिया, n gas molecules है, कितने gas molecules है, इस डब्बे के अंदर, यहाँ पर देखो, मैंने माल लिया, n is equal to कितना है, number of molecules, number of molecules, क्या है, बच्चो, number of molecules है, इस डब्बे के अंदर, क्या है, बच्चो, number of molecules क्या है N clear है तो यहां पर जो molecules होंगे उन में से कुछ molecule किस यहां पर देखिए बच्चो इन में से कुछ molecule किस speed से move कर रहे हैं इन में से कुछ molecule किस speed से move कर रहे हैं U से कितने से move कर रहे हैं U से कुछ molecule किस से move कर रहे हैं यहाँ पर कुछ molecule ऐसे है जो u plus du से move कर रहे हैं, यानि थोड़ी सी ज़्यादा speed है उनकी तो जो u plus du से move कर रहे हैं, वो कितने होंगे मैंने मान लिया वो molecule क्या है dn है, dn is equal to number of molecules, note कीजेगा, number of molecules, ये है difficult, वो तो easy था number of molecules having speed, बच्चों जल्दी से देखेगा, having speed कितनी speed है उनकी, जल्दी से बताईए, having speed between having speed between u and u plus du u plus du, इसके बीच में speed है उनकी, तो यहाँ तक देख लीजे, मुझे फड़ा फट से बताईए किसे जो आपने अब तक लिखा है, वो तो molecules है, कुछ की speed u है और कुछ की speed क्या है बच्चों कुछ की speed क्या है, u plus du है तो यहाँ पर इतने molecules जिनकी speed u और du के बीच में है, वो कितनी हो जाएंगे मैंने माल लिया है, dn है, यह हमने assume क्या है, say यह हमने माना है बच्चों, कभी आप सोचों यह कहां से आया, तो मुझे बताईए जरा एक बार, फिर से देखो, बहुत सिंपल है यह अभी आएगा समझ में, अरे बई एक डबबा है, उस डबबे के अंदर सारे molecules एक speed से तो move करेंगे नहीं ना, एक speed से move नहीं करते, किसी भी container के अंदर gas molecule के पास कहीं तरह की speed होती है तो अब gas molecule कुछ तो slowly move कर रहे है कुछ gas molecule fast move कर रहे है, कुछ gas molecule average है, average speed पे है समझ रहे हैं ना, भई एक road पे आप जा रहे हो, आप सोचके रहे हैं, क्या एक road पे सारे same speed से move करते हैं, बताईए मुझे जल्दी से किसी भी शहर में आप रहते हो, किसी भी देश में आप रहते हो, doesn't matter आप ये बताईए मुझे, क्या आपके शहर में, आपके गाउं में, आपके देश में सारे के सारे vehicles एक ही speed से move करते हैं, क्या बताईए जल्दी से, क्या ये possible है, नहीं है तो इसका मतलब क्या होगा, gas molecule अलग-लग speed से move कर रहे होंगे, तो मैंने माल लिया इन N molecules में से N molecules में से, DN molecules कि speed पे move कर रहे हैं, U and DU के बीच में इनकी speed है तो यहां से ये तो माल लिया नहीं मैंने तो according to Maxwell according to Maxwell, please note कीजेगा according to Maxwell according to Maxwell Maxwell के according, यहां पे capital M लेना पड़ेगा, according to Maxwell, Maxwell के according Maxwell, according to Maxwell, हमारे पास आजाता है बच्चो, DN DN is equal to आजाता है 4 pi N, DN is equal to आजाता है 4 pi N, note कीजेगा DN is equal to आजाता है 4 pi N into M upon 2 pi RT m upon 2 pi RT, raised to the part 3 by 2, into u square, और 7 में क्या आजाता है बच्चो, e raised to the power e raised to the power m u square upon 2 RT 2 RT du this is this speed, note कीजे जल्दी से एक बार, एक बार ध्यान से देखो यह जो molecule निकाले गए यह molecule निकाले गए, तो यह derivation आजाता है, एक बार फिर से देख लो DN वो molecules हैं, जिनकी speed क्या है, u and u plus du के बीच में है तो यह equation हमारे पास आजाती है बड़ी छोटी सी, बड़ी ही शांत सी equation है आपके सामने है तो यह equation आ गए, this is called Maxwell equation तो यह Maxwell equation आजाती है यानि, dn is the number of molecules having speed between, कितने के बीच में है बच्चो u and u plus du तो हमारे पास कितने आ जाएगा dn is equal to 4 pi n 4 क्या है, 4 है, pi क्या है आप जानते हो pi, 3.14 या नहीं, number है आगे बढ़ जाएए, constant है यह भी n क्या है, number of gas molecules m क्या है, molar mass of gas t क्या है, temperature आगे बढ़ जाएए, u क्या है, speed of gas molecules e क्या है, exponential यानि 2.71 m क्या है, gas molecule, u speed है और du क्या है, बच्चो यहाँ पर देखेगा, यह वो factor है जिससे speed vary कर रही है, यानि एक range में speed है, एक की u है, और दूसरे की क्या है, u plus du तो यहाँ पर हमारे पास यह equation आ जाती है, जल्दी से बोलिए बच्चो, clear या नहीं, this is called, यह हमारे पास कितनी प्यारी सी equation आ गई, तो इस equation का देखो जराए एक बार, एक second के लिए देखो बच्चो, अब हमारे पास, जल्दी से screenshot लीजेगा, तो dn is equal to आ जाता है, 4 pi n into m upon 2 pi rt, याद रखनी पड़ेगी equation, derivation, ना तो मैं करा सकता हूँ, ठीके ना, और derivation मुझे भी नहीं आता है, क्योंकि इसका derivation करने की कभी जरूरत नहीं पड़ी है, तो यहाँ पर देखिएगा, इसका derivation मैंने भी कभी नहीं किया है, derivation की जरूरत ही नहीं पड़ी कभी, तो यहाँ पर देखिए, 4 pi n into m by 2 pi rt into 3 by 2, और यहाँ पर क्या आजाएगा, raise to the power 3 by 2, u square into e raise to the power minus m u square by 2 rt du, this is the, क्या बच्चो, number of particles having speed between u and u plus du, clear बिल्कुल चलो, अब इदर देखो, आपने screenshot ले लिया है, तो screenshot लेने के बाद, यहाँ से हमारे पास आजाएगा, बहुत बढ़िया बात है, इदर देखिएगा, dn upon, dn upon n, यह आजाएगा, वो molecules का fraction, यह क्या आजाएगा बच्चो, जल्दी से बोलिए, this is fraction of molecules, यह क्या आजाएगा हमारे पास, fraction of molecules, क्यों, fraction of molecules, यह क्या आजाएगा बच्चो, fraction of molecules having speed between u and u plus du, तो यहाँ से हमारे पास आजाएगा, dn upon, dn upon du, dn upon du into 1 by n, is equal to, कितना हो जाएगा बच्चो, that will be equal to 4 pi, please note down, 4 pi into m upon 2 pi rt, 2 pi rt, 2 pi, pi भी आएगा यहाँ पे, कितना आएगा, 2 pi rt, 2 pi rt, raised to the power 3 by 2, into आजाएगा u square, और साथ में देखेगा, e into, e into minus m u square upon 2 rt, यह आजाएगा, बच्चो, note कर लीजेगा, this is the expression, अब अगर आप इसे differentiate कर दो, तो maxima आजाएगा, अगर आप इसे differentiate कर दो, अगर इस equation को मैं plot करूं बच्चो, अगर मैं इस equation को plot करूं, कैसे plot किया, मैंने कर दूं, मैंने यहाँ पर क्या लिया है, this is called fc, यहाँ पर मैंने क्या लिया है, one by n into dn by du, यहाँ पर क्या लिया है, one by n into dn by du, और यहाँ पर क्या लिया है, मैंने u, यानि speed, तो मेरे पास graph क्या आजाएगा, graph आजाता है, यह जिसे कहा जाता है, Maxwell distribution curve, graph कुछ ऐसा आजाता है, graph कैसा आजाता है, यह आजाता है, this is called Maxwell distribution curve, यहाँ पर देखो, यह हमारे पास maxima है, this is the maxima, तो मुझे बताइए, maxima निकालने के लिए क्या करेंगे जल्दी से, iatns, please, जो भी आप में से, यहाँ पर देखो, यह वाले point पे, इस वाले point पे क्या होगा, बच्चो, इस वाले point पे, dn by du, dn by du, यहाँ पर देखेगा, into 1 by n, और साथ में क्या हो जाएगा, बच्चो, d by du, upon du, this will be 0, यह 0 हो जाएगा, yes or no, फटा फट से बताइए मुझे, यहाँ पर slope of tangent 0 हो जाएगा बच्चो, यहाँ पर dn by du, dx 0 हो गया, maxima के लिए, तो यहाँ पर dy by dx 0 रख दोगे, dy, y यह है, और x यह है, तो dy by dx 0 रख दोगे के नहीं, जल्दी से बताइए, फटा फट से, तो यहाँ पर देखो बच्चो, value of r, r तो gas constant है न, यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो बच नहीं समझ गए ना तो यहां पर बताईए मुझे जल्दी से डी वाई बाई डी एक्स रख सकते हो यह नहीं तो मैक्सिमा जैसे ही निकालोगे मुझे निकाल के बताओ यह वैल्यू कितनी आएगी यहां पर आप IAT के लिए पढ़ने का शौक रखते हो बच्चो तो IAT लेवल जल्दी से आप निकाल के बताईए फटाफट से तो मैंने बेटा यह फर्मुला डराइव करतो दिया आपने करना है इसके आगे फटाफट स्क्रीन चॉट लेंगे बच्चो यह बहुत IMPORTANT IT IS VERY VERY IMPORTANT क्योंकि इसके ओपर QUESTION आया है बच्चो इसके ओपर QUESTION आया है अब देख VELOCITY आएगी हमारे पास निकाल के बताईए जल्दी से VELOCITY की VALUE कितनी आएगी अरे 5 नहीं आएगी यार कुछ भी बोलते हो आप इधर देखेगा स्क्रीन चॉट ले लिया आपने चलो स्क्रीन चॉट आपने ले डाला स्क्रीन चॉट आपने ले डाला तो हमारे पास क्य की आजाएगा D by D U this will be equal to ये हो जाएगा हमारे पास D by D U D by D U into आजाएगा 4 pi N 4 pi into 4 pi into आप लोग बिलकुल बेसिक चीज़े घलत करते हो which is not correct into आजाएगा M upon 2 pi R T 2 pi R T और साथ में raised to the power 3 by 2 into आजाएगा U square और साथ में क्या होगा बच्चों जल्दी से बोलिए U square के साथ मे e raise to the power minus m u square upon 2rt 2rt ये आजाएगा हमारे पास हमने क्या किया इसका differentiation किया इसका differentiation किया तो हमारे पास कितना हो जाएगा भक्तो जल्दी से बता दो इसका differentiation किया तो हमारे पास आजाएगा बच्चो देखो ये तो constant एसे तो भूल जाएगे यह बाहर ले लिजी इसे, तो यह आ जाएगा 4 pi into m upon 2 pi rt, 2 pi rt, raise to the power 3 by 2, raise to the power 3 by 2 into, इसका differentiation करो, तो एक बार इसका differentiation कितना हो जाएगा बच्चों, जल्दी से बताइए, यह हो जाएगा 2 u into e raise to the power minus m u square upon 2 rt, और minus, minus में कितना आ जाएगा बच्चों, u square into आ जाएगा हमारे पास, इसका यहाँ पर minus minus क्या हो जाएगा बच्चों, जल्दी से बोलिए, यहाँ पर minus हो जाएगा, तो यह plus में करना था, तो यह आ जाएगा plus, यह हो जाएगा u square into minus m u square upon 2 rt, minus m u square upon 2 rt, into आ जाएगा e raise to the power m u square by d, क्या जाएगा 2 rt, this will be the expression, यहाँ प जाएगा बच्चों, यहाँ से देखो, यहाँ से मेरे पास आ जाएगा, अगर आपने थोड़ा सा ध्यान दिया हो, तो मेरे पास यहाँ से आ जाएगा u, यहाँ पर देखोगा 2 u minus, यहाँ पर देखेगा 2 u minus m by rt, क्या जाएगा बच्चों, यहाँ से देखेगा, यह आ ज is equal to आ जाएगा under root of 2RT by M, कितना आ जाएगा 2RT by M, this will be the value, यह value आ जाएगी, इसका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब इस equation को solve करने के बाद, सर से गया, नहीं बेटा, सही हुआ है बिलकुल, perfectly correct है, एक बार मैंने इसका differentiation किया, इसका differentiation किया, इसका differentiation हो जाएगा, हमारे पास, minus x into e raised to the power x dx, तो करेंगे तो यह आ जाएगा हमारे पास, तो यहां से हमारे पास, to you, यह value आप रखेंगे, सीड़े value आ जाएगी यह, कर लीजेगा एक बार, फटा-फट से, तो चलिए, जल्दी से आगे बढ़ते हैं, फटा-फट, तो यहां पर देखो, तो यह हमारे पास, to rt by m, हाँ, root to rt by m, तो यह value आ जाएगी सीदे-सीदे, differentiate तो कर सकते हो ना, मुझसे better math से है आपका भई, समीर सर, निशान सर आपको पढ़ा रहे हैं, तो इसका हमने differentiation किया, तो हमारे पास equation कैसी आ गई, देखो, note करो जल्दी से, अब यहां पर देखे, मैं नहीं चाहता कि कोई भी चीज़ आपके दिमाग में सिधे, सिधे ठूस दी जाए, कि भई, यह ऐसे याद कर लो, आपको अब पता है, कि यहां पर जो velocity होगी, अब आपको पता है, यहां पर जो speed होगी, that will be, क्या होगी बच्चो, UMP, क्या होगी बच्चो, UMP, this will be UMP, क्या होगी बच्चो, यह UMP होगी, और वो किसके बराबर होगी, under root of 2RT by M, किसके बराबर होगी, under root of 2RT by M, बताए जल्दी से बात clear या नहीं, यह किसके बराबर होगी, under root of 2RT by M, differentiation करना है, तो मैं करके बता सकता हूँ आपको, by using the formula, बिल्कुल बिल्कुल, by using UV formula, क्या जाएगा, U, D, D, V plus V, D, U, तो सीदे एक बार, एक का differentiation, दूसरा constant, एक बार, भई, formula मैंने कौन सा use किया है, formula use किया है, D, X, Y, is equal to हो जाएगा, मेरे पास, X, D, Y, प्लस Y, D, X, यही तो formula use किया है, तो चलिए, जल्दी से आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर हमारे पास पढ़ो, बहुत important point है, यह देखिए, at every collision, the speed of molecules may change, note कीजेगा यह बार, यानि जब gas molecule collide करेंगे, तो speed change हो सकती है, note करना यह चीज, आगे बढ़ेंगे क्योंकि यही से J में, लगातार question पुछा जा रहा है, आगे बढ़ो, but the fraction of molecules, but the fraction of molecules having a particular speed, in a gas sample at a certain temperature, remains constant always, on an average क्या रहेगा, constant रहेगा, तो यहाँ से देखिएगा बच्चो, this function इसे कहा जाता है, हमारे पास fraction of molecules, having speed between U and U plus DV, वो क्या रहेगा, constant, तो area under the curve क्या देगा बच्चो, जल्दी से बोलिए, यह जो area under the curve है, यह जो area under the curve है, यह क्या देगा, जल्दी जल्दी से बताईए, यह जो area under the curve है, यह क्या देगा, फटाफट से बताओ जरा, comment section में, area under the curve क्या देगा, सर बिटे, मैं कोशिस कर रहा हूँ, कि इसके बाद आपको, तो मैं periodic table ही पढ़ा दू, क्योंकि कुछ बच्चों ने बोलाया, कि हमारे school में exam है, सर उसमें periodic table भी पूछा दा रहा है, तो मैं इसके बाद आपको periodic table पढ़ा दूँगा, don't worry about it, चलिए, अब जल्दी से आगे बढ़ेंगे, येस, तो आयू श्रावत, तो ये क्या देगा बच्चो, area under the curve क्या देगा, जल्दी से मुझे बताइए, ये जो area under the curve है, ये क्या देगा यहाँ पर, this value is what, ये value क्या है, area under the curve, क्या है बच्चो ये, this is equal to, किसी ने एक बच्चे ने, अगर हमारे पास, यहाँ पर, तो ये अभी तक नहीं बताया है, अभी भी किसी ने नहीं बताया, this will give, this will give number of molecules, ये क्या देगा, total number of molecules, total molecules, total molecules, क्या देगा, total molecules, जो क्या रहेगा, constant रहेंगे, ये क्या देगा, area under, अगर हम इसे integrate करेंगे, तो dn का integration क्या आजाएगा, area under the curve, n देदेगा न, भई dn का integration करेंगे, तो क्या आएगा, n ये आएगा न, तो n क्या हो जाएगा, 0 to n, तो आप यहाँ पर differentiate करोगे, तो हमारे, sorry, integrate करोगे, तो आजाएगा, area under the curve, आजाएगा, हमारे पास exactly n, तो ये बात बिल्कुल क्लियर, तो चलो, अभी यहाँ पर, number of moles, या number of molecules, next point पर आईए, area bounded by the curve, and speed axis, area bounded by the curve, and speed axis, represents the total fraction of molecules, देखेगा, having speed in that range, यानि ये पुरा area है, जो इस range में speed रखने वाले molecules को represent करता है, from the graph, it is clear that, the most of the molecules, travel at most probable speed, or closer to it, यहाँ पर देखे, this is called most probable speed, इसे क्या कहा जाता है बच्चो, फड़ा फट से बताईए, ये वो molecules हैं, जिनके speed कितनी हैं, ये वो molecules हैं, जिनके speed कितनी हैं, जल्दी से बोलिए, UMP, ये वो molecules हैं, जिनके speed क्या है, most probable speed है, ये वो molecules हैं, जिनके पास, यानि सबसे ज़्यादा molecules के पास, देखो, यहाँ पर maximum molecules के पास, ये वाली speed होती है, तो इसे कहा जाता है, most probable speed, यानि the speed, possessed by maximum fraction of molecules, is called UMP, आगे बढ़ जाईए, यहाँ पर देखे, ये हमारे पास क्या होगा बच्चो, this is UMP, ये क्या आजाएगा, most probable speed, दूसरी speed क्या आजाएगी, ये वाली, this is U average, और तीसरी हमारे पास आजाती है, this, ये हो जाता है, URMS, तो नूट कीजेगा, एक ही temperature पे, एक दिये गए temperature पे, जो सबसे ज़्यादा molecules के पास होती है, वो होती है, U most probable, और जो सबसे ज़्यादा होती है, that is called URMS, root mean square speed, बताओ फड़ा-फड़ से बात को, समझ में आई, या जल्दी से, तो यहाँ पर हमारे पास, जल्दी जल्दी से, तो देखेंगा, बहुत simple-simple cases हैं यह, यहाँ पर, यह U most probable है, most probable speed क्या होगी बच्चो, जो सबसे ज़्यादा molecules के पास होगी, यानि 100 में से 80 के पास यह speed होगी, this is 80% molecules यही speed रखते है, इसे कहा जाता है, most probable speed, आगे बढ़ जाईए, next में, URMS, that speed at a given temperature, जो maximum होती है, इन तीनों में ज़्यादा होती है, that is URMS, और तीसरी, U average, U average क्या जाएगी बच्चो, अब इन तीनों को एक बार देख लेते हैं, यह होती क्या है, चलिए, पहले, इन distribution को देखो, on increasing the temperature, temperature अगर मैं increase करनू, तो fraction of molecules at low speed decreases, but the fraction of molecules at high speed increases, overall क्या रहेगा, constant रहेगा, area under the curve तो change होगा नहीं, क्योंकि molecule तो fixed है, तो यहाँ पर देखो, जैसे जैसे आप temperature बढ़ाओगे, graph becomes more and more flatter towards right side, यहाँ पर देखे, area under the curve क्या रहेगा, constant रहेगा, यह molecule यहाँ पर देखो, यह URMS थी, यह URMS थी, अब हमने temperature बढ़ा दिया थोड़ा सा, तो यह URMS होगे, देखें molecules बढ़ गए, हमने temperature और बढ़ा दिया, तो यह URMS होगे, तो सारी speed बढ़ती हैं, जब आप temperature बढ़ाओगे, तो क्या होगा, यहाँ पर इतने के पास है, और यहाँ पर इतने के पास है, इसका मतलब number of molecules carrying UMP क्या हो रहा है, decrease कर रहा है, and number of molecules carrying URMS increase कर रहा है, देखो, यहाँ पर देखिए, यह value increase करती जा रही है, तो यह बात आपको clearly समझ में आई, जल्दी से बोलिए मेरे भाई, फटा-फट से, इधर देखिए बच्चो, यह बहुत simple case है, जिस पर हमें focus करना है, जैसे जैसे temperature बढ़ेगा, जैसे जैसे temperature बढ़ेगा, molecules carrying UMP decrease करेगा, and molecules carrying URMS increase करेगा, ठीक है न, value सारी speed की increase करेगी, देखो, velocity सबकी speed सबकी increase कर रही है, clear, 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 बताइए जल्दी से, यहाँ पर, अब हमारे पास, बेटे, NIT second level पर आते हैं, तो यह बात, अब हम जल्दी से आगे बढ़ेंगे, clear है न, बेटा, तो यह graph ऐसे क्यों आया, बेटा, E raise to the power X, और minus, तो यह graph तो आप देखो न, अगर मैं graph बना दूँ, किसके बीच में, अगर मैं graph बना दूँ, X square into E raise to the power minus X square, तो यह graph तो ऐसा ही आएगा न, आप बना के देखे, Y is equal to, आप Google पे सर्च कर लिजेगा, Y is equal to X square into E raise to the power minus X square, यह graph बना के देखो, यही आएगा न graph, तो चलिए जल्दी से आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे इसके आगे की, अब आप बोल रहे हो यह graph कैसे आया है, यह तो graphical, क्या है बच्चो, representation है, किसी एक function की, Y is equal to X square into E raise to the power minus X square, यह graph यही आएगा, पहले increase करेगा, उसके बाद decrease करेगा, पहले increase करेगा, उसके बाद क्या करेगा, decrease करेगा, चलिए, अब जल्दी से आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इसके आगे की, on increasing the molecular weight, the fraction of molecules at low speed increases, मतलब जैसे जैसे आप molecular weight increase करोगे, तो low speed वाले molecule बढ़ जाएंगे, high speed वाले कम हो जाएंगे, देखे कैसे, यहाँ पर हमारे पास क्या होगा बच्चो, यह M1 है, यह M2 है, और यह क्या है, हमारे पास M3 है, तो यहाँ पर आप देखोगे, कि हमारे पास, जैसे जैसे आप क्या करते जा रहे हो, mass बढ़ाते जा रहे हो, तो क्या हो जाएगा, the fraction of molecules at low speed increases, but the fraction of molecules at high speed decreases, तो यहाँ से आप लोगों को पता चल रहा होगा, कि बच्चो, इधर से इधर जाते जाते, क्या हो जाएगा, maximum fraction of molecules के पास यह वाली speed होगी, यह उल्टा लिखा है, this will be this one, यह ऐसे हो जाएगा बच्चो, तो M1 सबसे जादा है, M2 से कम है, M3 से कम है, यानि graph क्या हो जाएगा, shrink करता चला जाएगा, क्यों, जादा molecule होंगे, अगर mass जादा है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, momentum सेम रखने के लिए speed कम हो जाएगी, तो यह बात आप note कर लिजेगा, यह वो molecules हैं, जिनकी kinetic energy तो इनके बराबर है, लेकिन speed कम है, यह molecule वो हैं, जिनकी kinetic energy बराबर है, speed जादा है, mass कम है, समझ गए ना यह चीज, तो यह बात आप याद रखिएगा, चलिए, फड़ा फट से आगे बढ़ेंगे, सर से उपर से तो नहीं जा रहा है, कुछ भी, सर प्लीज, derivation, अभी करा देता हूँ, derivation, देखिएगा, यह रहा average speed, पढ़िए, average speed क्या होती है, बच्चो, average speed क्या होती है, the speed, the speed, speed average, note कर लिजेगा, बच्चो, the speed, एक सेकेट, the speed, carried by, क्या होती है बच्चो, carried by, the gas molecule, in between, VMP and VRMS, तो note कर लिजेगा, the average of molecular speeds, is called, क्या बोला जाता हूँ, उसे, U average, यहाँ पर देखिएगा, सीदे सीदे, average नीचे लिखा हुआ है, अगर हमारे पास, एक container के अंदर, अगर हमारे पास, एक container के अंदर, धेर सारे molecules है, मैंने माल लिया, एक की speed कितनी है, N1, एक molecule N1 है, दूसरा N2 है, तीसरा N3 है, इसकी speed कितनी है, U1, इसकी कितनी है, U2, इसकी कितनी है, U3, तो average निकालना तो आपको आता है, अगर हमें individual speed दी गई हो, तो यह funda use करेंगे, यहाँ पर क्या आजाएगा, funda हमारे पास, N1, U1, this is N2, U2, N3, U3, प्लस डॉट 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 डॉट, और अगर हमें temperature दिया गया हो, तो U average is equal to आ जाता है, बच्चों note किजेगा, U average is equal to आ जाएगा, under root of 8RT by M, कितना आ जाता है, 8RT by M, कितना आ जाता है, 8RT by M, तो यहाँ पर देखेगा, by pi M, तो यह हमारे पास आ जाता है, U average, बताइए मुझे जल्दी से, रटने की चीज़ नहीं है, इसमें कोई ऐसा point, जो आपको सर्फ मॉलीकिलर वेट वाला ग्राफ समझ में नहीं आया, सर्फ मॉलीकिलर वेट वाला ग्राफ समझ में नहीं आया, बेटा, दोबारा बता देते हैं, मॉलीकिलर वेट वाला ग्राफ, कि नहीं कि यहां तक Chaoti Easy जो बात सर्थ थोड़ा है भी एप एटे थोड़ा सा मुश्किल यह पार्ट तभी तो जे इडवास का पार्ट ही है थोड़ा सा मुश्किल है यह एक बार दोबारा से रिविजन के टाइम संडे में मैं आपको रिवाइज करा दूँगा इसको चलिए जल्दी से थोड़ा हैवी है तो यहां से हैवी होना बहुत जरूरी है बच्चो वरना तो मजाई नहीं आता तो इधर देखेगा अब मैं एक बार नोट कर लीजेगा यहां पर देखो प्लीज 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 य इतनी स्पीड होती है बच्चो डिफरेंट मोलिक्लर स्पीड एक होती है यू एमपी एक होती है यू एवरेज और एक होती है यू एवरेज कौन सी होती है बच्चो यू एवरेज और तीसरी क्या होती है तीसरी होती है यू आर एमेस यू आर एमेस तो नोट कर लीजेगा U R M S U R M S U R M S generally क्या होती है बच्चों नोट कीजिए U R M S is greater than यहां पर देखे U R M S इन में relation में आपको भी बताने वाला हूँ एक मिनिट रुख जाईएगा U M P क्या होती है possessed by, please note down possessed by P O S S E S E D P O S S E S E D possessed by by maximum number of molecules by maximum particles is called V M P क्या बोला जाता है इसे V M P कहते है तो यहां पर देखे है possessed by maximum number of particles U average क्या जाती है हमारे पास U average हमारे पास क्या जाती है बच्चो average of speeds क्या हो जाती है average of speeds यह क्या जाती है average of speeds यह क्या जाता है U R M S this is of root of root of mean of mean of squares of squares of speeds this is इन तीनों को अगर मैं define करूँ तो यहां पर देखेगा इन तीनों को एक साट define कर रहा हूं बच्चो प्लीज नोट डाउन इन तीनों को एक साट define करते हुए यहां पर देखेगा चाहे चार बार लिखना पड़े यहां पर मॉलीक्योल हैं हमारे पास इस मॉलीक्योल में इस डब्बे के अंदर मैंने माल लिया एक गैस का मॉलीक्योल हमारे पास कितना है बच्चो इसकी speed कितने है U1, कितने molecules की N1 की, दूसरे है U2, कितने molecules की N2 की, तीसरे है U3, कितने molecules की N3 की, तो हमारे पास UMP बताईए जल्दी से कितने आ जाएगी, UMP, U most probable is equal to आ जाएगी under root of 2RT by M, कितने आ जाएगी 2RT by M, कितने आ जाएगी 2RT by M, यानि maximum molecules यही represent, यही possess करेंगे, यही रखेंगे, so maximum molecules will have this speed, आगे बढ़िये, दूसरा हमारे पास आ जाएगा U average, तो U average कितने आ जाती है बच्चों, अगर number of particles दिया गया हो, that will be equal to N1 U1 plus N2 U2 plus dot dot dot, अपोन नीचे आ जाएगा N1 plus N2 plus dot dot dot, और यह किसके बराबर हो जाती है, under root of 8RT by pi M, कितने आ जाती है, 8RT by pi M, तीसरा हमारे पास speed आ जाती है, देखेगा, यानि तीन speed तो minimum है, यह 3D में है, देखेगा ध्यान से, U RMS, U RMS is equal to आ जाता है बच्चों, under root of, under root of, note कीजेगा, N1, U1 square plus N2, U2 square plus N3, U3 square plus dot dot dot, अपोन नीचे आ जाएगा, N1 plus N2 plus N3 plus dot dot dot, बताइए मुझे यह तीनो formula आप लोगों को clear या नहीं, this is physical chemistry, बेटा, इसमें derivation, average speed के derivation, बेटे, average speed के derivation का क्या करोगे, बाबू बताईए जल्दी से, मुझे पढ़ाने में कोई हर्ज नहीं है, average speed का derivation group में share कर देता हूँ, ताकि आपका time भी save हो जाए, और आपको पता भी चल जाए, तो average speed का derivation, जल्दी से बोलिए, average speed का derivation अगर आप बोलते हैं, तो मैं group में share कर देता हूँ, आपके साथ में, तो चलिए, जल्दी से आगे बढ़ेंगे, बहुत आसान है, average speed का derivation, मुझे नहीं है, लेकिन लंबा काफी है, तो जल्दी से, मैं group में आपके साथ share कर देता हूँ, average speed का derivation, clear है बिल्कुल, चलेगा न, तो चलिए, एक बार फिर से देखो, अगर हमारे पास n1 molecules है, please note down, n1 molecules है, जिनकी speed कितनी है, u1, n2 molecules है, जिनकी speed क्या है, u2, n3 molecules है, जिनकी speed क्या है, u3, तो हमारे पास derivation का हलाकि आपको कोई use नहीं होगा, ये बात मैं पहले ही बोल दे रहा हूँ, तो यहाँ पर देखिए, हमारे पास क्या आजाएगा, ump, is equal to आजाएगा, under root of 2rt by m, मैंने ये derive कर दिया है, ये derivation syllabus में था, मैंने आपको करके बता दिया, आगे बढ़ जाएगे, u average हमारे पास कितनी आजाती है, बच्चो, n1, u1, plus, n2, u2, plus, dot, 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 upon n1, plus, n2, plus, dot, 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 ये दिया गया है, तो निकाल लोगे, और अगर temperature दिया गया है, तो भी निकाल लोगे, ऐसे ही, u, r, ms का derivation भी मैंने आपको बताया है, तो यहाँ पर, u, r, ms का derivation क्या हो जाएगा, n1, u, n, ka square, plus, n2, u2, ka square, plus, n3, u3, ka square, upon, n1, plus, n2, plus, n3, ये value कितनी आजाती है, अभी निकाल के आपको दिखाने वाला हूँ, चलिए, screenshot लीजे, पड़ा फट से screenshot लेंगे, molecular weight वाला graph, maths, नेपाल, जरूर बता रहा हूँ, मैं आपको, बस एक मिनिट मुझे दीजे, ताके मैं आपको molecular weight वाला graph, बता पाऊँ, एक मिनिट आप मुझे जरूर देंगे, ताके मैं आपको molecular weight वाला graph बता पाऊँ, चलिए, तो root mean square speed भी explain की जा सकती है, बच्चों, यहाँ पर देखेगा, तो मैं derivation आपके साथ तीनों के share कर दूँगा, ग्रूप में, चेक कर लीजेगा, प्लीज, तो यहाँ पर यहाँ प्लस पे तो यह कराई जाते हैं, एनिवेज, फटा अगर अलग-अलग masses दिए गए हो, तो क्या करेंगे भाई? Yes, anybody, अगर अलग-अलग masses दिए गए हो, तो क्या करना पड़ेगा हमें? तो हमें use करना पड़ेगा, फंडा कौन सा बच्चो? molar masses वाला, जिसका molar mass ज्यादा होगा, उसके पास क्या होगी? बच्चो, momentum सेम रखने क के लिए, speed कम हो जाएगी, momentum सेम रखने के लिए, उसके speed क्या हो जाएगी? बच्चे, कम हो जाएगी, clear है बात बिल्कुल, तो चलिए, ठीक है, very good, बहुत बढ़िया, कुछ बच्चो को clear है, कुछ को clear नहीं है, जिनको clear नहीं है, वो पूछेंगे, derivation इनका group में share कर दिया जाएगा, क्योंकि syllabus में नहीं है, तो beyond syllabus जाएगे नहीं है, अपन, चलो, आगे बढ़िये फटाफट से, next point पे आजाएगे बच्चो, अब बात करेंगे, इसके आगे की, यहाँ पर देखेगा, अब हमारे पास, एक बार, एक बच्चे ने कई बार पूछ लिया है, के sir, आ इन दोनों का momentum सेम है, बच्चो, आप मुझे बताइए, इन दोनों का momentum सेम है, तो एक particular temperature पे, यह molecule है, जो 30 वाला है, तो यहाँ पर देखेए, इन दोनों का graph अगर मुझे बनाना हो, एक और molecule ले लेते हैं, momentum कितना है, एक molecule M3 है, जिसका कितना है, 10 है, तो यहाँ पर अगर म देखें कैसे, एक बार मैंने लिया 30 वाले के लिए, M1 के लिए, तो M1 के लिए graph कुछ ऐसा आएगा, यह M1 के लिए graph कैसे आएगा, M2 के लिए graph कुछ ऐसा आजाएगा, M2 के लिए graph ऐसा आजाएगा, M3 के लिए graph कैसा आजाएगा, बच्चो, कुछ ऐसा आजाएगा, M3 के देखेगा आपको clearly पता चल रहा है यह M1 वाला graph होगा यह M2 वाला graph होगा और यह M3 वाला graph होगा मतलब M1 greater than M2 greater than M3 तो जैसे-जैसे mass बढ़ता जाएगा speed कम होती जाएगी यानि U MP के पास पहुंचती चली जाएगी तो note कीजेगा क्योंकि momentum सेम रखने के लिए speed क्या हो जाएगी कम हो जाएगी क्योंकि mass जादा है तो speed कम momentum सेम रखने के लिए kinetic energy बराबर रखने के लिए यहाँ पर देखे M2 जैसे mass थोड़ा कम होगा तो graph क्या हो जाएगा velocity बढ़ जाएगी देखे speed बढ़ गई है यहाँ पर y-axis पर नहीं x-axis पर speed ली गई है तो यहाँ पर देखे speed जादा है यार नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा है यहाँ पर देखो ज़रा एक बार यह u1 है यह u2 है तो clearly नजर आ रहा है ना u1 less than u2 yes or no फटा फट से बताईए मुझे यह बात clear या नहीं अगर अभी भी यह बात clear नहीं है बच्चो तो फिर तो मुश्किल हो जाएगी मुझे तो यह बात बिल्कुल बताईए जल्दी से clear है ना यह चीज भई यहाँ पर देखो momentum same है kinetic energy same है तो हमारे पास क्या होगा जो heavy particle होंगे slowly move करेंगे और जो क्या होंगे बच्चो जो heavy particle होंगे वो slowly move करेंगे अरे रोड पे जाते हो तो आपने देखा होगा जो heavy vehicles होते है 40 km per hour speed लिखी होती है जो गाड़ी होती है उसके speed 80 km तक allowed होती है समझ गए के नहीं समझे yes or no तो यहाँ पर हमारे पास यह तो आसान सी बात हो गई ना जो heavy वाला होगा slowly move करेंगा और जो हलका होगा light वाला होगा fast move करेंगा to maintain the momentum same तो यह easy-peasy बात हो गई अब दुबारा मत पूछेगा चलिए अब हम जल्दी से आगे बढ़ेंगे miss increase the graph चलिए बिलकुल बिलकुल याद रखेगा जैसे ऐसे mass बढ़ेगा वैसे वैसे graph क्या होता चला जाएगा उंचा होता चला जाएगा mass बढ़ेगा तो क्या होगा उंचा होता चला जाएगा graph चलिए आगे बढ़ते हुए next point पे आईए अब हमने बात की average speed की तो average speed का derivation आप लोग कीजिएगा एक बार हला कि syllabus में नहीं है फिर तो average speed क्या होती है it is the arithmetic mean of the speed of gas molecules क्या होता है ये arithmetic mean क्या होता है क्या हो जाएगा बच्चो V1 प्लस V2 प्लस V3 प्लस V4 डॉट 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 अपोन N arithmetic mean this is equal to 8RT by pi m next point पर आजाईए यहीं से देखेगा बच्चो प्लीज एक बार ध्यान से एक बार ध्यान से देखेगा यहीं पर यहाँ पर हमारे पास क्या जाएगा बच्चो U average U average is equal to कितना हो जाएगा अगर temperature दिया गया हो under root of 8RT कितना हो जाएगा under root of 8RT by pi m हमने क्या किया PV is equal to nRT से RT की value रख दी तो यहाँ पर हमारे पास क्या हो जाएगा this will be equal to एक mole के लिए है यह this will be equal to under root of 8PV 8PV by pi m अगर pressure दिया गया हो 8PV by pi m अगर pressure दिया गया हो तो क्या आजाएगा 8PV by pi m कितना हो जाएगा बच्चो 8PV by pi m please note down कितना हो जाएगा 8PV by pi m 8PV by pi m this will be equal to अगर हमें density molar density दी गई हो तो क्या आजाएगा हमारे पास V by m is equal to क्या हो जाएगा 1 by d तो यह हो जाएगा 8P by pi d क्या हो जाएगा 8P by pi d तो यह formula यूज करना है बच्चो कौन सा formula यूज करना है दिस formula जल्दी से बोलो बात 100% clear हुई क्योंकि यह तो घटिया है बिल्कुल यह तो बिल्कुल घटिया चीज है yes or no यह तो घटिया चीज है तो clear हुई या नहीं फटा फट से बताईए यह तो सब लोगों को clear हो गई होगी जल्दी से तो mains की तयारी चालू रखें बिल्कुल बिल्कुल बेटा mains की तयारी चालू रखेंगा क्योंकि कहीं भी यह नहीं बोला गया है कि mains का exam आपका अब होगा तब होगा हाँ जुलाई में होगा यह शौर है चलिए जुलाई के बाद ही होगा तो यहां तक अब हम आगे बढ़ेंगे तो आसान है अगर root mean square speed की बात करें तो definition ही बोल रही है यहां पर देखें नाम बोलता है क्या बोलता है बच्चो नाम बोलता है नाम ही बोल रहा है देखें कैसे it is the square of root of arithmetic mean of squares of कितना बच्चो speeds of gas molecules कितना हो जाएगा u max u और u max is equal to हो जाता है u यानि v1 square plus v2 square plus dot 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 upon n तो यह value कितनी आ जाती है हमारे पास u rms u rms की value आ जाती है 3 rt by m is equal to 3 pv by क्या जाएगा हमारे पास m is equal to हो जाएगा 3 p by pi d तो यहाँ पर 3 p by d तो note कर लीजेगा यह m ही है एक ही बात है this value this value is exactly m यह value क्या होती है बच्चो m ही होती है this value is m चलिए next point पर आईए third में most probable speed अब most probable speed के बारे में maximum fraction of molecules are traveling in the gaseous sample यानि maximum molecules के पास क्या है यही वाली speed है देखे this is equal to under root of 2 rt by m तो यह हम prove कर चुके है तो यहाँ पर अब note किजेगा बच्चो दो तरह के graph आएंगे तो please note down तो यह आपके लिए क्या है important है बच्चो उन बच्चो के लिए जो j advance की तरफ जा रहे है तो हमारे पास बच्चो Maxwell distribution curve Maxwell curve note कीजेगा Maxwell curve दो तरह के होते हैं Maxwell curve दो तरह के होते हैं एक होते हैं unsymmetrical एक क्या होते हैं symmetrical Maxwell distribution curve अगर symmetrical हो जाए तो क्या होगा अगर Maxwell distribution curve symmetrical हो जाए तो क्या होगा यहाँ पर लिया है U, यहाँ पर लिया है F, C तो यह हमारे पास यहाँ F, U तो हमारे पास क्या आ जाएगा बच्चो जल्दी से वही DN by DU into 1 by N को F, U बोलते हैं तो यह अगर हमारे पास symmetrical curve दिया गया है बच्चो नोट कीजेगा हमारे पास क्या हो जाएगा बच्चो हमारे पास यह तीनो speed क्या हो जाएगी इसी range में आ जाएगी यह तीनो speed यहाँ पर देखेगा symmetrical curve में तीनो यहीं पर आ जाएगी क्या आ जाएगा बच्चो यहाँ पर आ जाएगा U MP is equal to हो जाएगा U average and that will be equal to U RMS यह हो जाएगा symmetrical के लिए अगर unsymmetrical दिया गया है अगर हमें क्या दिया गया है बच्चो unsymmetrical दिया गया है curve unsymmetrical के लिए क्या होगा unsymmetrical के लिए graph कुछ ऐसा आएगा धियान से देखेगा unsymmetrical के लिए graph कुछ ऐसा आएगा बच्चो कैसा आईगा unsemmetrical के लिए graph यहाँ पर देखिएगा unsemmetrical के लिए graph कुछ ऐसा आएगा कैसा आईगा ऐसा आईगा यहाँ पर आपने लिया है 1 by N into dn by d y यह और यहाँ पर fraction of molecules यहाँ पर Y लिया है तो unsemmetrical के लिए जो curve आईगा वो कुछ ऐसा आएगा अन्सिमेटिकल के लिए कर्व कुछ ऐसा आएगा तो नोट कीजेगा बच्चो इसमें इसमें आप लोगों को ध्यान देना है ये हमारे पास क्या होगा दिस विल बी यू एम पी ये वाले फ्रेक्शन क्या हो जाएगा यू एम पी वाला हो जाएगा यहाँ पर क्या होगा बच्चो एक और कर्व खीच लेते हैं ये ये वाला जो कर्व आएगा दिस विल बी ये आजाएगा हमारे पास यू एवरेज और ये वाला कर्व आजाएगा यहाँ पर कहीं दिस विल बी ये आजाएगा हमारे पास बच्चो URMS URMS तो नोट कीजेगा इस केस में UNSYMATICAL में URMS is greater than U average which is greater than UMP तो ये बात J Advanced में पूछ ली थी ये वाला कर्व J Advanced 2020 यानि 2020 में पूछा गया है Advanced में तो बताइए मुझे ये बात clear या नहीं Maxwell curve symmetrical भी हो सकता है UNSYMATICAL भी हो सकता है इसका मतलब क्या हुआ अगर symmetrical हुआ तो सारी speed same है सारी speed same होगी तो symmetrical होगा और अगर speed अलग-अलग होगी तो क्या होगा UNSYMATICAL होगा RV clear फटा-फट से बताओ ये बात आप लोगों को clear है या नहीं तो जल्दी से तो sir RMS का ratio अलग होता है ना symmetrical में नहीं बेटा symmetrical में RMS का ratio अलग नहीं होता तीनो values बराबर हो जाती है यहाँ पर values बराबर हो जाएंगी ratio नहीं यहाँ पर velocity की value बराबर हुई है fraction of molecule अलग-लग है fraction of molecule अलग-अलग है लेकिन value तीनों की क्या speed की बराबर हो जाएगी तो ये बात यहाँ पर पूछे गई थी J advance 2020 में बहुत सारे बच्चों ने इसे गलत कर दिया था तो चलिए जल्दी से देखेगा Molly Croy, अब हम यहाँ से आगे बढ़ रहे हैं बात करेंगे average kinetic energy average translational kinetic energy per mole 3 by 2 RT ये सारी values कल मैं आपको derive कराके दिखाऊंगा कोई derivation नहीं होता है तो दोबारा पूछेगा next point पे आजाओ ये कुछ questions हैं जो आज के आपके लिए homework में हैं बच्चों next पे आजाओ ये दूसरा है ये तो आप कर सकते हो या चलिए try करके दिखाईए मुझे at stp rms speed of molecules h2, n2, o2 and hbr बताईए मुझे देखें जरा एक बार ये question तो बनता है एक question तो इस पे बनता है जल्दी से बताईए answer क्या होगा yes ठीक है राम प्रताप पटेल जरूर देखा जाएगा तो यहाँ पर हमारे पास जल्दी से यहाँ पर हमारे पास जल्दी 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 सर ये कौन सी क्लास है बेटा ये 11th क्लास का states of matter है क्या किया जाए तो चलिए बच्चे जल्दी से आगे बढ़ेंगे बात करेंगे मुहमद जहीर ने बोला है ए एंसर है तो इसका मतलब समझ में आ चुका है am I answer नहीं आते समझ में आता है तो एंसर आते हैं तो यहाँ पर देखिएगा जल्दी से difficult चीज पढ़ना चाहते हो इसके अलावा कोई चारा नहीं है तो यहां पर जल्दी से आगे बढ़ेंगे 123 तो यह मैं कोशिस तो कर रहा हूं कि आपको यहां पर यह एडवांस लेवल पर लेके जाए जाए तो यहां पर आरमस स्पीड तो हमें पता है और एम एस यू आरमस इस उकल अपर हमारे पास HBR का मास सबसे जादा है और H2 का मास सबसे कम है तो एंसर क्या आओ जाएगा A कितने बच्चों ने A लगाया है बच्चों मुझे बताओ जल्दी से येस ओर नू येस अक्षे कुमार सिंग ने A लगाया है आदित्य कुलकर्णी ने भी A लगा दिया है तो चलिए जल्दी से आगे बढ़ेंगे बात करेंगे इसके आगे की कल बात करेंगे सबसे पहले मैंने बोला था डिफरेंट तो यहां पर देखें डिफरेंट स्पीड्स अफ ग्यास मॉलिक्यूल एक ही कंटेनर के अंदर एक ही टंप्रेचर पे ग्यास मॉलिक्यूल क्या करते हैं बच्चों अलग-अलग स्पीड रखते हैं कुछ मॉलिक्यूल ऐसे होते हैं जो सिर्फ 2D में ऐसे मूव कर रहे होते हैं कुछ ऐसे होते हैं जो 3D में ऐसे मूव कर रहे होते हैं तो कुछ मॉलिक्यूल वो होते हैं जिनके स्पीड कम होती है कुछ मॉलिक्यूल वो होते हैं जिनके स्पीड ज्यादा होती है तो ओनन ए एक एक्वेशन आपको डेराइव कराई थी और उस एक्वेशन में मैंने आपको बताया था कि देखो अगर उस एक्वेशन में आप लिमिट्स चेंज कर दोगे उनफोर्चनेटली यूट्यूब पे में वो नहीं कर सकता वंडा मैं आपको अभी करके दिखाता वो चीज़ तो यहां पर देखिए प्लस पे स्पेशल क्लास में आप आ जाईएगा दस मिनिट में मैं आपको एक डेरिवेशन करके दिखाऊंगा तो यहां पर देखिए यह सारे डेरिवेशन आपको करके दिखाए जा सकते हैं सबसे पहले हम लोग बात करेंगे एवरेज स्पीड की यह एवरेज स्पीड क्या होती है यह होती है यह होती है अरिथमेटिक मीन अप दी स्पीड ऑफ ग्यास मॉलिक्यूल तो आज इनके ग्यास मॉलिक्यूल के पास कितने स्पीड सोती है बच् sap अबच्चों जल्दी से बोलिया और क्यों विए सस्पीड कितन टाइप कि होती है जल्दी से क्मेंट सेक्षन में बताइए कि कितने टाइप यह Metal एज normome टिलन तीन गते 100 molecules be taken ताकि आपको थोड़ा सा अंदाजा हो जाए molecules be taken हमने माल लिया हमारे पास 100 molecules हमें दिये गए हैं या हमने माने हैं तो यहाँ पे सबसे पहले होगी most probable आप ऐसे समझेगा most probable most probable speed अब most probable का मतलब क्या होता है आप ऐसे समझो most probable को आपके सामने से आप जिस शहर में भी रहते हैं आपका जहाँ पर भी क्या है बच्चो ठीकाना है उस शहर की हम लोग बात कर लेते हैं एक बार उस शहर से आप अच्छे से वाकिफ हैं वहाँ पे आपके सामने से अगर 100 लोगों को गुजार दिया जाए तो उन में से उन में से सबसे पहले आप सोचिए गा Core Industrialist यानी Core अरप पती होने के billion peanut GOP होने के probability क्या होगी बहुत कम ठीक है ना और उन में से करोड़ पती होने के chances क्या होंगे कम होंगे और road पती होने के probability क्या होगी maximum होगी तो यहां पर देखेंगा इंडिया में तो यह रोजगारी भरी पड़ी है चारो तरफ तो यहां पर देखेंगा एक बार हमारे पास most probable most probable अगर मैं बात करूँ speed की तो यह किन के पास होगी यह maximum के पास होगी इसे कहा जाता है VMP या UMP क्या बोलते हैं से UMP बोलते हैं तो यह कितनों के पास होगी 80% molecules के पास normally यह होती है नहीं यह maximum number of molecules के पास होगी 50% से जादा के पास यह होगी are we clear maximum fraction के पास यह होगी दूसरे में आ जाईए मतलब आप समझ लीजेगा greater than 50 molecules के पास यह होगी आगे बढ़ो दूसरे पर आ जाओ दूसरी हमारे पास क्या है average speed दूसरी हमारे पास क्या है average speed क्या होती है बच्चो average speed को हम denote करते है यू average से average यह क्या होती है arithmetic mean होती है यानि जो maximum से कम है और minimum से ज़्यादा है यानि UMP से ज़्यादा है और तीसरी हमारे पास होती है URMS यानि root mean square speed तीसरी हमारे पास होती है root mean square and speed यानि नाम से ही पता चल रहा है U RMS से denote किया जाता है यह क्या होती है सबसे यहां पर देखिएगा सबसे कम particle के पास होगी यह कितने particle के पास होगी यह 50 याद रखेगा suppose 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 चलिए मैं एक example दे रहा हूँ सिर्फ ऐसा नहीं है कि ऐसा होगा मैं मानना हूँ यह अगर आपके पास 78 particles के पास है कितनों के पास है 78 particles के पास है 78% के पास इन में से तो यह कितनों के पास होगी average जो speed होगी बच्चो तो average तो सभी का average है तो यह तो सभी के लिए average निकाला गया है यह कितने के पास होगी बच्चो less than 10 10 to 15 molecules के पास सिर्फ यह होगी इतने के पास यह होगी तो आप समझ लीजिए इसका मतलब U average यानि U RMS, RMS क्या होती है बच्चो U RMS ज़्यादा होती है U average से U average से भी कम कौन सी होती है U MP होती है नॉर्मली यह होता है condition इन में ratio आज मैं आपको निकाल के दिखाऊंगा और आप बात करेंगे मेरे साथ में इधर देखे इसका मतलब एक particular temperature पे gas molecules के पास अलग-अलग velocities होती है यह बात आप दिमाग में डाल लेना चलो अब जल्दी से सबसे पहले हमने बात की arithmetic mean की तो यह कितनी आ गया था जल्दी से बोलिए this is equal to कितना है अंडर रूट ओफ 8RT 8 मतलब 8 है r मतलब gas constant t मतलब absolute temperature upon pi m pi मतलब pi और m मतलब molar mass of gas this will be equal to यह किसके बराबर हो जाएगी this will be equal to बच्चों ध्यान से रेखे यह हो जाएगी 8 into RT के जगा PV रख दीजे upon pi m यहाँ पर किसके बराबर हो जाएगी अंडर रूट ओफ 8 कितना आ जाएगा 8 P by pi d कितना आ जाएगा by pi d d is the density of gas density दिये तो यह formula लगेगा अगर pressure और volume दिया तो यह formula लगेगा और अगर temperature दिया गया है तो यह formula लगेगा are we clear about it देख लिजे आपके सामने मतलब आपको कौन सा formula लगाना है यह depend करेगा कौन सा variable आपको दिया गया है तो एक बार मुझे जल्दी से बताईए comment section में के यह बात आप लोगों को clear है या नहीं तो यहाँ पर देखेगा it is we average क्या होती है यू average क्या होती है arithmetic mean होती है simple most probable कल मैं आपको निकाल के दिखा चुका हूँ clear बिल्कुल यह बात पड़ा फट से बताईए बच्चो तो homework questions भी discuss करो बेटा कल homework question ही discuss करूँगा पर सो homework question ही discuss करूँगा आपके साथ चलिए अब जल्दी से आगे बढ़ेंगे आप participate करो यह मत सोचोगे YouTube पे पढ़ा रहे है teacher free में पढ़ा रहे हैं बेटा free में कैसे पढ़ा रहे हो आप data use कर रहे हो आप अपना time invest कर रहे हो तो free में कहा हुआ खुब पैसे लग रहे हैं आपके तो क्योंकि time तो एक ऐसी resources जिसको आप buy out buy back भी नहीं कर सकते तो चलिए जल्दी से आगे बढ़ेंगे नेक्स पर आते हैं root mean square speed तो यह root mean देखे root of mean of squares of speeds तो इसे कहा जाता है you rms it is the square root of arithmetic mean of squares of individual molecular speeds individual molecular speeds इसे कहा जाता है root mean square speed यह रहा आपके सामने formula मैं कल करा चुका हूँ आपको तो यह urms कहां से आया बच्चो यह कहां से आया urms इधर देखेगा मैंने urms मुझे पता है kinetic gas equation kinetic gas equation is equal to कितना है था हमारे पास बोलिए बच्चो जल्दी से kinetic gas equation हमारे पास क्या था p into v is equal to क्या था बच्चो 1 by 3 into m और साथ में क्या था urms का square यह था हमारे पास तो यहां से 3 को इधर लाईए और pv के जगा rt रख दीजे तो यह हो जाएगा 3 into pv 3 into pv upon m is equal to आजाएगा हमारे पास urms का square तो यह derivation आपको पता है अच्छे से rate of change of momentum से हुआ था तो यहां से क्या आजाएगा urms is equal to हमारे पास आजाएगा बच्चो जल्दी से बोलिए under root of what is it 3 into p into v upon m कितना हो जाएगा 3 into p into v upon m यह किसके बराबर हो जाएगा पीवी इस उकल टो एनार्टी होता है पटको वैल्यू तो यह हो जाएगा हमारे पास 3RT by m क्या हो जाएगा 3RT by m समझ गए होंगे आप यह कहां से आया बताओ बच्चो जल्दी से फटा फट से बात किलियर हुई या नहीं हुई कि यह कहां से आता है काइनेटिक गैस इक्वेशन से आता है इस इस काइनेटिक गैस एक्वेशन क्या है यह काइनेटिक गैस एक्वेशन है काइनेटिक गैस एक्वेशन है काइनेटिक गैस एक्वेशन है तो काइनेटिक गैस एक्वेशन है तो काइनेटिक गैस एक्वेशन पीवी इस उकल टू वन बाई थ्री m into u r ms का square तो ये हमारे पास क्या आगया बच्चो दूसरी value आगया देखो बिल्कुल simple simple cases है ये आपको छोटी छोटी बाते जब एक बार पहली बार में आपको लगेगा बहुत difficult है दूसरी बार में आपको 10% समझ में आएगा तीसरी बार में आपको सीधे 60-70% समझ में आएगा और वही ज़रूरी होता J.E. Advance को qualify करने के लिए क्योंकि J.E. Advance के पेपर में जिसके 70% आगए वो I.T. Mumbai में पहुँचेगा I.T. Bombay जाएगा जिसके 60 आगए I.T. Delhi में चला जाएगा या I.T. Khaडगपूर कोई भी I.T. ले सकता है वो I.T. Mumbai Computer Science को छोड़ कर इसके अलावा 30% के उपर Selection निश्यत है I.T. में 30-35 पे I.T. मिल जाता है अराम से सोचे J.E. Advance में क्या लेवल रखा जाता है तो वो लेवल में याँ पे भी रखना पड़ेगा 100 कुछ नहीं होता चलो आगे बढ़ेंगे आप देख लीजेगा अगर मैं इसके उपर भी देखता हूँ आपने कभी देखा है That All का Advertisement देखा है किसी का भी Advertisement देखिए वो सीधे बोलेंगे 99.9% जम्स को मारता है 100 वो भी नहीं बोलते कर गी कभी नहीं बोलेंगे किसी Sanitizer के उपर देख लो सीधे लिख देंगे 99% जम्स को मार देगा 99 को मार देगा 99.9 को मार देगा 100 कभी नहीं लिखेंगे 100 कुछ होता ही नहीं है चलो जल्दी से आगे बढ़ेंगे तो आप ट्राई करके देखेगा यह चीज़ नेक्स्ट पाइंट पर आएंगे बात करेंगे most probable speed की देखो most probable speed क्या है बच्चो हमारे पास it is this speed possessed by which maximum fraction of molecules carry यानि यह maximum molecules के पास होती है यह वाली speed so this speed is called maximum possible यानि maximum possible molecules के पास है यानि जैसे इंडियों में बेरोजगारी बिल्कुल वैसे ही है तो यह क्या होता है बच्चो हमारे पास UMP UMP का मतलब होता है हमारे पास under root of जल्दी से बोलिएगा under root of yes यह आजाता है 2RT by M 2RT by M RT के जगे PV रख देंगे एक मोल के लिए तो यह आजाएगा under root of 2PB upon M and that will be equal to under root of 2P by D यह आजाता है हमारे पास density की टर्म में यह आएगा किसकी टर्म में बच्चो volume and pressure की टर्म में और यह आजाएगा हमारे पास temperature and molar mass की टर्म में अब देखो एक साथ तीनों को देखे यह सारी चीज़े एक साथ हैं आपके सामने सबसे पहले यह देखियेगा यह चारो expressions आपके सामने रखे गए है mean square speed यह रही है आपके सामने दूसरी root mean square speed क्या हो जाएगी यह mean square speed है यानि squares का mean है यह root mean square speed आ जाएगी यह आजाएगा हमारे पास average speed ये रहा next पे आजाएए most probable तो ये आपको याद रखनी है ये आपको बच्चों याद रखनी है these are the formulae चलिए एक बार अगर हम बात करें expression for kinetic energy तो kinetic energy कहां से आएगी भई चलो देख लेते हैं जड़ा एक बार kinetic gas equation में kinetic gas equation में इसकी तो ज़रो थी नहीं है kinetic gas equation में हमें पता है कि from kinetic gas equation from kinetic gas equation kinetic gas equation kinetic gas equation अगर मैं kinetic gas equation लेकर चलू बच्चों तो मेरे पास क्या जाएगा जल्दी से बताईए मुझे फड़ा फड़ से kinetic gas equation क्या होती है comment section में लिखिये जल्दी से kinetic gas equation क्या होगी बच्चो kinetic gas equation क्या होगी यह speed moles पे depend नहीं करती बच्चो क्योंकि यह speed क्या है यह speed जो है these do not depend upon number of moles यह speed number of moles पे dependent नहीं है क्योंकि अगर moles बढ़ाओगे तो यहाँ पे तो यह तो molecules microscopic level पे define हो रही है ना यह mole के लिए define ही नहीं हो रही है मतलब सारे molecules की अलग अलग होगी तो आप molecular level पे define करते हो इसे mole के level पे define नहीं कर सकते speed को समझ गए ना तो चलिए जल्दी से आगे बढ़िएगा यहाँ पर कितनी हो जाएगी kinetic gas equation के according हमें पता है कि P into V kinetic gas equation पे देखेगा तो हमारे पास क्या हो जाएगी kinetic PV is equal to कितना होता है हमारे पास बच्चो जल्दी से बोलिए this is equal to होता है हमारे पास 1 by 3 into कितना हो जाएगा m एक mole के लिए into URMS का square URMS का क्या हो जाएगा square this is equation 1 तो यहाँ पे देखे यह एक mole के लिए कितने mole के लिए बच्चो यह एक mole के लिए it is for one mole किसके लिए बच्चो यह for one mole for one mole one mole यह एक mole के लिए for one mole यह एक mole के लिए valid है क्योंकि molar mass लिया गया है अब देखो 3 को इधर लेके आए तो हमारे पास हो जाएगा m into URMS का square this is equal to यह किसके बराबर हो जाएगा यह हो जाएगा हमारे पास will be equal to 3PV किसके बराबर हो जाएगा 3PV के बराबर हो जाएगा यहाँ पर हमारे पास यहाँ से देखिए half of mv square half of m यहाँ पर एक mole के लिए सिर्फ यह एक mole के लिए बच्चो half of m u r ms का square this is equal to आ जाएगा हमारे पास 3 by 2 3 by 2 into pv 3 by 2 into pv यह आ गई kinetic energy तो kinetic energy हमारे पास एक mol के लिए कितनी आ जाएगी बच्छों जल्दी से बोलिए translational kinetic energy की बात कर रहे हैं हम लोग यानि इस direction में translational motion आप जानते हो अच्छे से तो यह आ जाएगा kinetic energy for 1 mole will be equal to कितनी हो जाएगी 3 by 2 into pv और pv constant temperature पर क्या होता है constant pv is equal to क्या होता है constant होता है that is equal to rt तो यहाँ पर हमारे पास note कर लिजेगा kinetic energy और यह किसके लिए आ जाएगी बच्छों per mole यह क्या जाएगी per mole this is per mole यानि यह molar kinetic energy है वो translational है तो note कर लिजेगा rotational और vibrational के बारे में बात नहीं कर रहे है तो note कीजे translational kinetic energy क्या हो जाएगी kinetic energy is equal to 3 by 2 rt हो जाएगी तो यह कितने के लिए है एक mole के लिए अगर हम इसे n molecules के लिए या n molecules के लिए लेके चलें तो कितनी हो जाएगी निकालते हैं चलो let's get started जल्दी से start करते हैं इसके आगे का इसके आगे देखे अगर हमारे पास अभी देखो अगर हमारे पास यहां तक इस derivation में आप में से मेरे बच्चे या बच्चियों में से किसी को कोई दिक्कत है तो बताईए जल्दी से यहां पर हमारे पास जल्दी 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 बताईए answer तो यहां पर हमारे पास thank you very much जल्दी से आगे बढ़ते जाओ बच्चो तो यहां पर URMS के उलिया बेटा जब हम लेके चलते हैं किसमे derivation में kinetic gas equation में तो यहां पर URMS ही आता है kinetic gas equation में क्या आती है maximum possible velocity ली जाती है उस temperature पे और वो यह है URMS है तो यहां पर देखिए क्योंकि under root में आप vector लेते हो तो वो आ जाता है हमारे पास UX square plus UY square plus UZ square का under root आ जाता है तो वो URMS हो जाती है automatically तो यहां पर देखिएगा जरा एक बार भई आप क्या कर रहे हो आप उन molecules को जो collide कर रहे हैं जो सबसे ज़्यादा pressure लगा रहे है उनके लिए बात कर रहे हो तो on an average आप निकाल रहे हो तो हमारे पास कितना आएगा kinetic energy आएगी 3 by 2 RT तो अब मुझे यहां से आगे बढ़ जाएए बच्चों जल्दी से बोलिए यहां तक की बात clear या नहीं यहां तक की बाते आप लोगों को clear या नहीं यहां तक की बाते सब लोगों को clear अभी अगर हम आगे बढ़ जाए crystal clear thank you very much अब इधर देखो अब हमने इसके आगे बढ़ गए यह कितने तरह की होते है kinetic energy जिन में आपको फसाय जाएगा पढ़ो पहला condition total translational kinetic energy total translational kinetic energy क्या हो जाएगी बच्चों that will be equal to this यह हो जाएगी for note कीजेगा मेरे साथ for n moles कितके लिए हो जाएगा यह for n moles क्या हो जाएगी यह n moles के लिए अगर average translational kinetic energy लेके चलें तो per mole per mole कितनी हो जाएगी 3 by 2 RT temperature dependent है सिर्फ आगे बढ़ जाओ average translational kinetic energy per molecule per molecule कैसे निकालेंगे बच्चों इधर देखे average translational kinetic energy per molecule तो average translational kinetic energy average kinetic energy per molecule एक molecule के लिए वो कितनी हो जाएगी बच्चों एक molecule के लिए that will be equal to 3 by 2 RT by N 3 by 2 RT by N Avogadro's number भई N से divide कर दिया एक mole को N से divide कर दिया तो per molecule आ गई so this will be equal to 3 by 2 into R upon N R upon N into आ जाता है हमारे पास T R upon N की value बताइए जल्दी से याद रखेगा बच्चों R upon N is called Boltzman constant के इसे बोला जाता है B O L T Z B O L T Z क्या बोला जाता है इसे Boltzman constant T Z man constant क्या बोला जाता है constant तो ये value आती है हमारे पास per molecule तो हमारे पास kinetic energy per molecule per molecule per molecule कितनी आ जाएगी बच्चों that will be equal to 3 by 2 KT कितनी आ जाएगी 3 by 2 KT नूट कीजेगा ये आ जाती है हमारे पास average kinetic energy translational kinetic energy एक molecule के लिए एक molecule के लिए कितनी हो जाएगी इतनी बही एक mole के लिए कितनी है एक mole के लिए M लिया आपने एक molecule के लिए कितना हो जाएगा R by Na आ जाएगा यहाँ पे Na से डिवाइड कर दो क्योंकि Na molecule मतलब 1 mole 1 mole के लिए इतना तो एक molecule के लिए कितना unitary method सीदे सीदे तो चलिए आगे बढ़ते हैं जल्दी से next point पे आएगे बात करेंगे इसके आगे की next पे आएगे बचो Boltzman constant की value कितनी होती है K is equal to R upon Na is called Boltzman constant इस Boltzman constant की value कितनी होती है बचो 1.38 into 10 raise to the power minus 23 fixed है यह value fixed है क्योंकि R fixed है Na fixed है तो यह value fixed है बचो It is a fixed value यह change होने वाली value नहीं है यह fixed value है चलिए बढ़ते हैं पहले question की तरफ यह रहा first question आपके सामने आपकी screen पे The ratio of root mean square speed of hydrogen at 50 Kelvin and that of oxygen at 800 Kelvin is बताइए जल्दी से कितना होगा तो आपने इसे try किया होगा बचो यह मैं आप से उम्मीद रखता हूँ क्योंकि मेरी class में बच्चे वही आ रहे हैं रेगिलर भी हैं और साथ में मेहनती भी है जल्दी से बताइए बच्चो balancing of reactions को आप तीन step में ही कर सकते हो and factor निकाल लो क्रिस क्रॉस कर दो हो गई balance and factor निकाल के क्रिस क्रॉस J advance में उससे बढ़िया method कोई नहीं हो था तो जल्दी से answer बताइए बच्चो yes पलक गुपता पंकज कुमार पार्थ आदित्या और कौन कौन है साथ में तुशार इसके अलावा पार्थ शिंदे मैं आपको जरूर बताऊंगा कि balancing को कैसे कर सकते हैं shortcut है उसके लिए तो जल्दी से बताइएगा बेटा B answer बोल रहे हैं बच्चे कि sir answer B है तो answer एक बार देखते हैं कि answer B होगा या C होगा तो time अभी आपके पास है बच्चो जल्दी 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 से बताइएगा और एक चीज प्लीज यहाँ पर मैं अभी भी देख रहा हूँ कि आप में से maximum बच्चे ठीक है ना DPP solve नहीं कर रहे हैं DPP solve करो और हक से पूछो यार आप free में पढ़ रहे हैं इसका मतलब यह नहीं है कि आपको doubt नहीं बताएगा आपको doubt बताएगा चलिए तो यहाँ पर देखेगा free और paid कुछ नहीं होता है teacher के लिए और student के लिए हम लोगों में एक but obvious क्या होना चाहिए बच्चो communication रहना चाहिए तो जल्दी से देखेगा बच्चो फटा फट से हमारे पास क्या हो जाएगा ratio of root mean square speeds तो यहाँ पर आजाएगा VH2 क्या आजाएगा UH2 upon यहाँ पर हमारे पास क्या हो जाएगा बच्चो जल्दी से of hydrogen की उपर लेना है और यहाँ पर आजाएगा UO2 this will be equal to आजाएगा हमारे पास under root of under root of यहाँ पर देखेगा यह आजाएगा 3RT by M तो यहाँ पर आजाएगा TH2 TH2 upon MH2 और यहाँ पर आजाएगा बच्चो this will be equal to under root of सब के सर पे छत है तो यहाँ से कितना हो जाएगा यह TH2 TH2 कितना है फिफ्टी into TMO2 कितना है 32 upon नीचे कितना हो जाएगा MH2 कितना है 2 और MO2 कितना दिया गया बच्चो हमें MO2 दिया गया एट हंडर्ड केल्विन कितना दिया गया एट हंडर्ड तो यहाँ से हमारे पास कितना हो जाएगा बच्चो जल्दी से बताईए एट हंडर्ड तो आपको clearly दिख रहा है कि यहाँ से देखिएगा यह हमारे पास कुछ one by four के आस कुछ देखने चलिए यहाँ पर देखो आठ से सबसे पहले zero से जिरो आउड यह कटा कितना आगया हमारे पास sixteen sixteen से यह कटा कितना आ जाएगा two से यह कटेगा कितना आ जाएगा बच्चो जल्दी से बताओ two से एकटेगा one आ जाएगा तो under root one आप जानते हो कितना होता है Under root one आप में से maximum बच्चे जानते हैं क्या होगा answer c c for cat बताओ जल्दी से ये बात clear या नहीं एक चीज यार आप लोगों की एक चीज से मुझे थोड़ा सा बच्चो मतलब धुख तो नहीं होता है कहीं दिल में दर्ब जरूर होता है कि आप में से अभी में मैं देख रहा हूँ लगबग को वही energy lot के आपके पास आती है positivity फैला होगे तो करोना को छोड़ के positivity फैला होगे तो positivity मिलेगी negativity फैला होगे तो negativity मिलेगी whatever you saw so shall you reap as simple as that तो चलिए जल्दी से आगे बढ़ेंगे बच्चों फटा-फट से बात करेंगे इसके आगे की the average speed यहां पर देखो the average speed of an ideal gas एक ideal gas molecule की at 27 is इतना तो बताइए मुझे average speed at 927 क्या होगी तो यह रहा आपके सामने same gas के लिए बात कर रहे हैं तो average speed बताइए 927 degree Celsius पे कितनी होगी फटा-फट से बता दो बच्चो जल्दी से एक question में आपसे पूछूँगा general chemistry का question होगा general question होगा तो चलिए जल्दी से एक फटा-फट से मुझे बताइए answer इसका तो यहां पर हमारे पास answer क्या होगा जेए crash course on plus बेटे मैंने already start कर दिया और गेनिक केमिस्ट्री आपको free of course पढ़ा रहा हूं अभी 25 classes में पूरी और गेनिक केमिस्ट्री आज 4th class थी 4th lecture मैंने लिया है कल 5th lecture प्रैक्टिस सेशन है जल्दी से बताइए यहां पर हमारे पास जल्दी जल्दी से answer दीजेगा बच्चो फड़ा फड़ से देख लेते हैं जरा एक बार answer कितना हो जाएगा तो यहां पर हमारे पास अभी बच्चों ने answer दिया है बी जिन्होंने answer दिया है चलिए कुछ बच्चों ने डी भी answer दिया यार बी और डी कैसे हो सकता है यह तो बी होगा यार डी होगा तो यहां पर हमारे पास फड़ा फड़ से बताइए ये रहा आपके सामने देखो हमारे पास क्या आजाएगा बच्चों स्पीड यानी यू यू 27 अपोन यू 927 तो यहां पर हमारे पास 927 पर पूछिए ना तो यहां पर यू 927 अपोन यू 27 डिग्री सेल्सियस 27 डिग्री सेल्सियस पर हमें दिया गया है 27 इस उकल टू कितना हो जाएगा ये आजाएगा हमारे पास मास तो सेम ही है ये आजाएगा हमारे पास बच्चों जल्दी से देखे तो यहां पर आजाएगा 927 का मतलब 273 ओर जोड़ दीजे इसमें तो ये हो जाएगा 1200 अपोन नीचे आजाएगा बच्चे नीचे आजाएगा 300 कितना आजाएगा 300 तो ये आगया हमारे पास यू 927 डिग्री सेल्सियस इस उकल टू आजाएगी हमारे पास यू 27 डिग्री सेल्सियस इंटू इससे ये कटा तो आगया 2 तो हमारे पास आजाएगा 0.3 इंटू 2 ये आजा था बताईए मुझे ये बात आप लोगों को clear या नहीं इजी क्वेस्चन था तो जो B बता रहे थे उन्होंने गलत किया जो C बता रहे थे उन्होंने गलत किया बेटा बोर्ड के बारे में आप टेंशन मतलो बोर्ड अभी तक तो जुलाई में है अगर कोरुणा की थर्ड व wave को control हम कर लेंगे यह ऐसी उम्मीद ऐसी तवक्र रखते हैं चलिए अब जल्दी से आगे बढ़ेंगे वैसे जुलाई में बोर्ड को अभी तक जुलाई में कराने का chance है chance मतलब जो पिछला discussion था उसमें जुलाई में था discussion अब आगे जब discussion होगा आपको मैं में गेट कर दूँगा यह चीज चलिए next question पर आ जाईए यह वाला question अच्छा है this is a good question this is a good question बचो फड़ा फट से बताईए answer क्या होगा what will be the answer of this question चलिए इस question का answer बताओ बचो इस question का answer बताईए जल्दी से क्या होगा तो आदित्या इसके लावा सर how to increase speed in problem solving maximum DP solve कीजिए module solve करो इसके लावा जितने question solve कर सकते हो करो theory पढ़ने से बच्चे selection नहीं होगा यह बात आप समझ लीजेगा और जब तक आपको concept difficult ना लगे अगर आपको जो भी पढ़ाया अगर सब समझ में आ रहा है तो दो ही case है या तो आप extraordinary है या फिर level low है तो आप समझ लीजेगा probability क्या है हर चीज अगर आपको समझ में आगे इसका मतलब कुछ तो भी गड़बड है तो ये बात आप दिमाग में डालीजेगा लेवल अगर अच्छा होगा तो समझने में difficulty होना लाजमी है और बहुत जरूरी है वो तो चलिए जल्दी से आगे बढ़ेंगे फटा फट से next question तो इसका answer क्या हो जाएगा इसका answer है बच्चो इसका answer है A क्या है इसका answer A, A is the right answer A is the right answer बच्चो क्या है इसका answer A answer क्या आजाएगा इसका A, answer कितना आजाएगा A एक बार kinetic energy आप यहां से निकाल लीजे translational kinetic energy of N molecules is X तो हमारे पास कितनी आजाएगी हमारे पास आजाएगा X is equal to कितना आजाएगा हमारे पास 3 by 2 कितना आजाएगा बच्चो जल्दी से बोलिए इस विल भी equal to यहां पर देखे तो 27 पे तो यहां पर हमारे पास आजाएगा 3 by 2 RT कितना हो जाएगा 3 by 2 into यहां पर 3 by 2 into N upon N A and upon N A into RT यह हो जाएगा हमारे पास this is the first equation तो यहां पर दूसरे में हमें बोला गया है कि यहां पर a sample of O2 at 27 degrees Celsius has 2X तो 2X is equal to यह T1 है 2X is equal to 3 by 2 into यहां पर हमने माल लिया मोल्स हमारे पास कितने हैं बच्चो मोल्स हमारे पास हैं N1 तो N1 upon N A into क्या आजाएगा बच्चो into आजाएगा RT2 value रखके देखे तो हमारे पास आजाएगा N बराबर N1 आजाएगा यह आजाएगा तो इसका मतलब answer क्या आजाएगा हमारे पास A A will be the answer तो यह बिल्कुल simple सा question है 2 equation 2 variable आप directly compare करके निकाल सकते हो 2 equation 2 variable directly compare करके निकाल सकते हो केस वर्मा केस वर्मा केल कपूर से कॉपीड है तो चलिए जल्दी से आगे बढ़ेंगे बच्चो बात करेंगे इसके आगे की next question की तरफ move करते हैं अब हम बात करेंगे real gas equation की तो आप अभी तक हमने ideal बाते कर ली कि यह आदमी बहुत अच्छा है बहुत इमानदार है hundred percent focused है यह आईडियल के बारे में बात कर रहे है यह ideal है मतलब यह कभी cricket भी नहीं देखता है यह कभी movies भी नहीं देखता है यह कभी time based नहीं करता है hundred percent time का utilization करता आईडियल तो आप सोच लीजे ऐसा होता है क्या ऐसा कभी नहीं होता है मतलब यह possible नहीं होगा तो real gas के case में क्या होगा सुनिए real gas के case में क्या होगा what will be यहाँ पर अब हमारे पास जो gas हैं बच्चो प्लीज नोट डाउं जो हमारे पास gas हैं जो gases होती हैं अब वो दो तरह की हैं gases हैं वो दो तरह की हो सकती हैं first आप देखो तो हमारे पास first क्या होगा ideal जो हम discuss कर चुके हैं ideal gases और दूसरी हमारे पास जो हम अभी discuss करने वाले हैं real real gases ideal gases क्या होती है और real gases क्या होती है देखो ज्यान से अब मारे पास दो तरह की gases हैं एक real है और एक ideal है, ideal gas में क्या था बच्चो, हमने क्या माना ideal gas में, ideal gas में देखिएगा, ideal gas में पहला point क्या था, ideal gas में पहला point क्या था, volume of gas molecule, volume of gas molecule, molecule क्या था बच्चो, zero, और दूसरा point क्या था, दूसरा point क्या था, note कीज़ेगा, there is no effect of gravity, जबकि atmosphere में gravity का impact होता है, जैसे जैसे आप जाओगे gas की density कम होती जाएगी जैसे जैसे आप surface के पास आओगे density बढ़ती जाएगी atmosphere नीचे होता उपर नहीं होता यानि अगर आप धरती से 15 km उपर जाएगे तो वहाँ पर आपको oxygen नहीं मिलेगी तो यानि इसका मतलब यह हो गया gas molecule के एक तो क्या हो गया बच्चो वॉल propulsion ठीक है ना तीसरी बात note कर लिजेगा can never be converted into liquid can never be liquefied यानि इन gases को कभी आप liquefy नहीं कर सकते यह तीन condition आप देखे यहां से यानि ideal gas को आप कभी liquefy नहीं कर सकते अब देखो real gas में देखे real gas में आपको साफ साफ पता है real gas में हमारे पास condition क्या आ गई volume of gas molecules gas molecule का volume does not equal to zero आप zero नहीं मान सकते क्योंकि gas तो volume occupy करती है gas को आप एक level तक दबा सकते है उसके बाद वो liquid में convert हो जाएगी दूसरी बात क्या है दूसरी बात क्या है बच्चो क्या होता है बच्चो ध्यान से रेखना measurable यहाँ पर क्या होता है attraction attraction and repulsion दोनों होते है attraction repulsion exist य इसरी important बात बच्चो they can be liquefied liquid medical oxygen आपने सुना होगा can be liquefied can be liquefied यह liquefy की जा सकती है can be liquefied इसका मतलब यह हो गया कि कुछ तो भी गड़बर है जो rules यहाँ पर हमने निकाले है जो rules हमने यहाँ पर निकाले है वो rules यहाँ पर fail होने वाले है common sense की बात है ना so you cannot explain the behavior of real gases by using ideal gas laws by using KTG यह KTG को follow करती है यह KTG से deviate करती है तो मतलब कुछ तो भी chemical law चाहिए बात तो समझ गए होंगे आप देखो ध्यान से देखो इन दोनों में difference देखो बही जो ideal gas है ideal gas में हमने क्या माना कि यह इनके gas molecule का volume क्या होता है negligible होता है इसमें volume negligible नहीं होता इसमें दे इसे आप liquefy कर सकते हो आगे बढ़ जाएए यहाँ पर no attraction और repulsion यहाँ पर attraction भी होता है और repulsion भी होता है कुछ gases पास आने पर घरम हो जाती है कुछ gases पास आने पर ठंडी हो जाती है इसका मतलब attraction भी है repulsion भी है तो दोनों cases यहाँ पर हैं तो यह सारी बातों को explain करने के लि तो यह जल्दी से screenshot लीजेगा बचो जल्दी से screenshot लोग आगे बढ़ेंगे येस तो वट इस डियोलॉंस और पैटिट्स लॉओ यह कहता है बेटा डियोलॉंस और पैटिट्स लॉओ कहता है कि specific heat into atomic weight is equal to 6.4 specific heat होनी चीए calories per gram में this is used only for metals metals के लिए लगता है मैं पढ़ा चुक देखो अगर मजा आ जाए मुझसे वा निकले तो बोलना कि यार यह तो वाकई बात बढ़िया थी तू एजम्शन यानि दो जो हमने एजम्शन किये थे फो अफ के टीजी पहला क्या अजम्शन था वाल्यूम फस्ट एजम्शन देखेगा फस्ट एजम्शन देखो the volume of gas molecules is negligible ये क्या है बच्चो और बच्च अगलीजीबा धूर्ट निकल से पहल हुगाई वाल्यूम एप ग्यास के कंपैरेशन में गया समई कि उल्रवीन का आने लिए य전에 चूर्य गई ती सही नहीं थी दूसरे केसमें देख antrector or repulsion between gas molecules यह दोनो चीजे यह दोनो चीजे note किजेगा these two assumptions these two assumptions are not valid at high pressure and low temperature high pressure and low temperature it means real gases note किजेगा real gases real gases do not obey these assumptions do not obey do not obey these two assumptions इन दो assumptions को नहीं मानती है इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब रियल गैस के वोलिम को नेगलेक्ट नहीं कर सकते आप और रियल गैस में attraction भी होता है repulsion भी होता है अगर आप इनसान है अगर आप ideal नहीं है तो आप कुछ को attract भी करोगे और कुछ को repel भी करोगे अगर सुबह सुबह किसी का मुँ आपको नजर आ जाएगा तो आप बोलो कि वह क्या बात है आज तो दिन शुब शुब जाएगा बिल्कुल मज़ा आ जाएगा आज तो आज तो मैं जो भी करूँगा शेर मार्केट में भी अगर आज मैं कुछ पैसा लगांगा तो डबल हो किया आएगा इतना शुब मु नजर आ गया सुबह सुबह बले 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 बिल्कुल मतलब آپ बन्कुल बाच्छे खिल जाएगे आप खुश हो जाएगे दूसरा केस क्या होगा किसी आप दूसरा सिन에्रियों देखे अप आपको किसी का मुँ नजर आ गया आप बोलो गयार किस मनूस का मुँ नजर आ गया आज तो अगर मैं अगर मैं आज तो सॉफ्ट रोटी भी खाऊंगा तो दाट तूड़ जाएगा इतना मनूस आदमी है यह तो यही बिलकुल देखकर आपको लगता हुआ दिल को बड़ा सुकून मिलेगा कुछ ऐसे होते हैं जिनको देखके दिल खाख खाख हो जाता है तो यही बिलकुल यह आपके साथ भी है यह सभी के साथ है बताइए जल्दी से बात क्लियर या नहीं येस और नो सब अपने अपने पर ले बैठे हैं इस बात को अब नेक्स्ट पे आजाएए देखो ध्यान से अब रियल गैस में और आइडियल गैस में देखो डैवियेशन ओफ रियल गैस boils law लगाऊं तो ये follow नहीं कर रही है देखो ध्यान से देखे hydrogen does not follow boils law क्या हो रहा है आप देखो pv is equal to constant pv is equal to क्या जाता है constant तो यहाँ पर देखोगे hydrogen में और ideal gas में देखे आप ध्यान से देखो अगर हमारे पास pressure low है यहाँ पर क्या है pressure low low pressure पे आप नजर डालिए low pressure पे आ बार high pressure पे देखे एक बार high pressure पे देखे पी हाई पे देखे दोनों पर आपको एक चीज़ नजर आ रही है जब low pressure है अगर low pressure है तो हमारे पास क्या है? so hydrogen का volume यह है और जब high pressure है तो hydrogen का volume ये है इसका मतलब दोनों में क्या है देखो यहाँ पर हमारे पास ये क्या हो जाएगा this will be V real ये क्या हो जाएगा V real यहाँ पर देखो ये क्या हो जाएगा V ideal तो आपको clearly नज़र आ रहा है बच्चो यहाँ पर पहली condition में देखेगा at low pressure at low pressure low pressure पे low pressure पे हमें साफसाफ नजर आ रहा है बच्चो लो प्रेशर पे हमारे पास real volume क्या है कम ideal volume क्या है ज्यादा तो यहां पर साफसाफ नजर आ रहा है real volume is less than ideal volume real volume ideal volume से क्या है कम है और high pressure पे हमारे पास क्या है बच्चो high pressure पे हमारे पास क्या है जल्दी से बताईएगा फिर मैं आपसे cross question करूँगा इसके उपर जल्दी से बताईए at high pressure क्या है at high pressure हमें clearly नज़रा रहा है V real is greater than V ideal तो यहाँ पर देखो इन दोनों conditions को आप एक बार imagine करके देखो इन दोनों conditions को आप imagine करके देखो जो मैंने inbox किया है इन दोनों condition को imagine करके देखो यानि जब pressure low है तो इसका मतलब V real यानि real gas का volume क्या है ideal से कम है कब होगा कब होगा कब होगा सोच के बताइए कब होगा भई मैंने बोला कि यह दो remote, यह दो remote क्या थे यह दो remote ideal थे मैंने बोला ये दो remote ideal है तो ideal है तो इनके बीच में ना तो कोई attraction है ना कोई repulsion है तो इनका volume ये है तो जब हमने इने real किया तो इनका volume कम हो गया volume कम होने के लिए क्या करना पड़ेगा इने बच्चो जल्दी से बताईए ये दो ideal gas molecule है तो यहां पे है इनका volume इनके बीच में gap इतना है जब हमने ही इने real पे लेके आए यानि pressure कम कर दिया तो इनका volume क्या हो जाएगा volume कम हो गया है साफ साब नज़रा रहा है volume कम है volume कम है साफ साब नज़रा रहा है इसका मतलब ये दूर दूर जाएंगे पास-पास आएंगे volume कम करने के लिए बताएए मुझे, ये volume कम करने के लिए दूर-दूर जाएंगे, पास-पास आएंगे इसका मतलब यहाँ पर क्या है बच्चो यहाँ पर clearly हमें नजर आ रहा है पास-पास आ गए मतलब यह एक दूसरे को क्या कर रहे है यह चाहतों में मुबतला है अट्रैक्ट कर रहे हैं अब दूसरे में देखिए यह हमारे पास क्लियरली नजर आ रहा है बच्चो इस केस में हमारे पास क्या हो गया रियल वोलिम मतलब नफरत नफरत है जिससे नफरत होती है आप अकसर दूर रहना पसंद करते हो तो यहां पर देखिए वी रियल जादा है और वी आइडियल कम है आइडियल में कोई अट्रैक्शन विपल्चन नहीं था रियल हुआ हाई प्रेशर पे दूर दूर हो गए तो यह बात याद रखेगा य बच्चों के मुझसे आच निकल जाएगी तो यह हमारे पास से देखिए जरा ध्यांते यह यह क्या है बच्चों मॉलेक्यूल है यह मॉलेक्यूल आइडियल था यहां पे था जब रियल हुआ हैं तो मुझे बता दीजिए जल्दी से फटा फट से तो यह विजाल नहीं कहाड़ा यह मैंने वी रील वॉलिम रील वालों में रील एक्वेस्ट वह लग होती है यह वी रील वाल्वर is टरक यह वालों में और यह अरिएल गैस का विल्म मतलब है डरूजन देखेंगे अभी तो फिलाल यहां तक देखें यहां तक की बात है क्लियर है ना चलो compressibility factor पर भी चलते हैं भई यह आ गया तो नोट कीजे दिड़ाविएशन फ्रॉम ideal behavior is measured by a factor called compressibility factor क्या होता है वो compressibility factor तो इधर देखेंगे एक बार दीड़ाविएशन नोट कीजेगा दीड़ाविएशन ड़ाविएशन फ्रॉम ideal behavior फ्रॉम आईडियल बहेवियर फ्रॉम आईडियालिटी आईडियालिटी दीड़ाविएशन फ्रॉम ideal इज मैजर्ड बाई कैसे मैजर करते हैं बच्चो मैजर्ड बाई फ्रॉम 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 तो यहां पर देखें compressibility factor जैड अगर हमारे पास जैड आइडियल है तो जैड आइडियल कितना होगा बच्चो जल्दी से बोलिए जैड आइडियल इस उकल टू कितना हो जाएगा वन इस उकल टू होता है पीवी अपोन एनार्टी पीवी अपोन एनार्टी इस इक्वल टू और जैड रियल हमारे पास क्या होता है जैड रियल हमारे पास क्या हो जाएगा बच्चो जल्दी से बोलिए इट मेबी ग्रेटर देन वन इट मेबी लेस देन वन इट मेबी इक्वल टू वन तो नोट कीजेगा बच्चो ध्यान से देखना compressibility factor से मैजर करते हैं यानि किसी मैजर करते हैं उसे compressibility factor से तो compressibility factor देखो compressibility factor Z compressibility factor Z is equal to कितना आ जाता है बच्चो हमारे पास is equal to होता है PV by RnRT यानि observed volume upon ideal volume यानि V real upon V ideal वी real upon V ideal देखो कैसे यह क्या हो जाता है हमारे पास जो compressibility factor होता है Z Z is equal to क्या होता है बच्चो this is equal to यह होता है V real upon V ideal अब यहां से हमारे पास condition क्या है बच्चो हमारे पास condition देखेगा जरा एक बार यहां से हमारे पास पहली condition देखो हमारे पास अगर Z क्या हो जाए equal to 1 हो जाए तो उसका मतलब V real यानि real gas का volume real gas volume is equal to ideal gas volume हो गया मतलब no attraction no repulsion PV is equal to NRT दूसरे में देखे अगर Z हमारे पास क्या हो जाए बच्चो less than one इसका मतलब V real यानि real gas volume is less than ध्यान से देखेगा is less than ideal gas volume इसका मतलब क्या हो जाएगा बच्चो gas is more compressible यानि gas में क्या है बच्चो attraction dominate कर रहा है यानि पास पास आना चाहते हैं इसका मतलब gas more compressible हो जाएगी attractive forces dominating इसका मतलब क्या हो रहा है बच्चो attractive forces attractive forces हैं इसका मतलब क्या हो जाएगा more compressible यानि gas क्या हो जाएगी compress होना आसान हो जाएगा gas को क्या हो जाएगा, बच्छों, compress करना आसान हो जाएगा, more compressible तीसरे में देखे, अगर हमारे पास Z की value क्या हो जाए, greater than वन हो जाए, इस case में क्या करेंगे इस case में क्या करेंगे इस case में V real will be greater than, real gas volume will be greater than ideal gas volume तो repulsion हो जाएगा तो पास पास लाना मुश्किल हो जाएगा repulsion का मतलब less compressible than ideal gas less compressible than ideal gas compressible than ideal than ideal तो ये बात आप नोट कर लीजे जल्दी से फटा फट से मुझे बताईए कि ये बात आप लोगों को clear है या नहीं बच्चो जल्दी से comment section में comment section में बताईए बच्चो ये बात आप लोगों को clear या नहीं तो जल्दी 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 sir yes कुछ जल्दी से कुछ बोल दो भई अदित्या तो यहाँ पर हमारे पास पड़ा फट से बताईएगा बेटा जल्दी से yes बिल्कुल clear तो यहाँ पर हमारे पास बेटा cancel नहीं होंगे अदित्या 100% sure 200% sure आप मेरे word mark कर लीजिए board will not be cancelled चलिए आगे बढ़ेंगे जल्दी से यहाँ पर clear बिल्कुल तो अब देखो जड़ा एक बार overview what is an overview of chemistry बेटा मैंने आपको बताया था कि chemistry को कैसे tackle करना है तो अब जल्दी जल्दी से आगे बढ़ेंगे note हो चुका है तो यह आपको जल्दी से next point की तरफ move करा रहा हूँ मैं देखो यहाँ से हमें पता चल रहा है PV को P के साथ यानि boils law लगा दिया PV को हमने P के साथ plot किया है तो ideal gas के लिए तो constant आएगा देखो Z की value 1 हो गई ideal के लिए तो Z की value 1 हो गई लेकिन real के लिए देखो low pressure पे एक dip आजाता है यानि यहाँ पर क्या है हमारे पास Z less than 1 है और यहाँ पर हमारे पास Z क्या है greater than 1 है मतलब high pressure पे gas क्या हो जाएगी उपर चली जाएगी और low pressure पे नीचे रहेगी इस tie line के इसे बोलते है tie line यह Z is equal to 1 क्या हो थी ideal gas के लिए tie line एक चीज़ notice की किसी ना किसी second पे हर real gas क्या होगी ideality show करेगी हर real gas ideality show करेगी एक चीज़ आप note करके बताओ बच्चों मुझे यह note कीज़ेगा जल्दी से के hydrogen के लिए और helium के लिए hydrogen के लिए और helium के लिए बच्चों Z is never less than 1 यहाँ पर देख लीजे hydrogen के लिए और helium के लिए Z हमेशा क्या होता बच्चों greater than 1 रहता है यह note करने वाली बात है hydrogen gas के लिए और helium gas के लिए Z कभी भी less than 1 नहीं होता बाकी सब gases के लिए क्या होता है बच्चों Z कभी less than 1 होगा कभी greater than 1 होगा इनके लिए हमेशा greater than 1 रहेगा यानि इनमें repulsive forces ही dominate करेंगे attractive forces dominate नहीं करते according to vendor wall चलिए आगे बढ़ते हैं फड़ा फड़ से बात करेंगे इसके आगे की next point की तरफ move करते हैं बच्चों जल्दी से next point की तरफ move कर जाते हैं जल्दी से इधर देखेगा अब एक question तो बनता है चलिए बताईए इस question का answer जल्दी से इस question का answer आप मुझे बताएंगे बच्चों तो हम फड़ा फड़ा आगे बढ़ जाएंगे इस question का answer बताईए मुझे फड़ा फड़ से ये रहा आपके सामने the compressibility factor of a gas एक gas के लिए compressibility factor is less than unity at STP तो बताईए therefore कौन सा option सही है इन में से कौन सा option सही है इन में से yes which option is correct एक gas के लिए एक real gas के लिए compressibility factor of a gas is less than unity at STP तो बताईए therefore क्या होगा तो therefore इन चारों में से एक condition तो लगेगी कौन सी condition लगेगी आप मुझे जल्दी से बता दीजे तो यहाँ पर हमारे पास हर्ष वर्धन सिंग ने answer दिया है प्रशांत OMG बहुत सारे बच्चे लगातार answer दे बहुत अच्छी बात है बिटे चलिए अब जल्दी से आगे बढ़ेंगे इधर देखेगा तो answer क्या हो जाएगा time फिर क्यों kill करें जब आप answer दे ही चुके हो तो time kill नहीं करना है इधर देखना यह हमारे पास the compressibility factor तो हमें पता है z क्या है बच्चो less than 1 है z less than 1 है तो v real क्या होगा less than v ideal होगा तो v ideal कितना हो जाएगा v ideal कितना होता है stp पे 22.4 liter इसका मतलब क्या हो जाएगा हमारे पास v real यानि v molar will be less than 22.4 liter कितना आजाएगा बच्चो तो यह आजाएगा तो जरा एक बार देख लेते हैं यह out गलत हो गया यह सही हो गया बी यह गलत हो गया और यह तो बिल्कुल ही गलत है तो answer क्या हो जाएगा बच्चो बी फॉर बॉम्बे बी इस दी answer कितने बच्चो ने भी एंसर लगाया था बच्चो इसका मतलब उन्हें concept clear है जिन्होंने भी एंसर लगाया उन्हें concept बिल्कुल clear है यानि compressibility factor अगर किसी gas का less than unity हो जाता है यानि less than 1 हो जाता है तो उस case में उस gas का जो molar volume होगा वो STP पे 22.4 liter से कम होगा क्या है बच्चो जल्दी जल्दी से मुझे बताएंगे what is real gas equation इधर देखे real gas equation क्या है हमें क्या करना पड़ेगा volume correction करना पड़ेगा क्योंकि volume हमने तो सारा free volume माल लिया था तो किसी भी ideal gas किसी भी real gas के लिए बच्चो देखो ये एक real gas molecule है ये दूसरा real gas molecule है तो ये क्या करते है अपने आसपास एक certain volume क्योंकि आप ऐसे सोचिए जो real gas molecule होगा वो ऐसे ऐसे move कर रहा होगा ऐसे ऐसे vibrate कर रहा होगा हर direction में तो वो अपने से कहीं गुना ज़्यादा volume occupy करते है this volume जिसमें कोई कोई दूसरा molecule आ नहीं सकता जिसमें कोई दूसरा molecule आ नहीं सकता this volume is called excluded volume यानि इस volume में कोई molecule नहीं आ सकता मतलब समझेगा मतलब समझाता हूँ इसका आपको वरना तो ये रटने वाली बात हो जाएगी यार तो मजा नहीं आएगा मजा अब आएगा इधर देखो ये हमारे पास container है बच्चो ये हमारे पास container है इस container में हमारे पास इसका volume कितना है V इसका volume कितना है V तो यहाँ पे total available volume कितना हो जाएगा maximum V हो जाएगा तो यहाँ पे एक gas molecule है A और दूसरा gas molecule है B तो यहाँ पर देखिए, तो हमारे पास बताईए बच्चो, free volume for A कितना हो जाएगा, free volume for A कितना हो जाएगा बच्चो, जल्दी से बोलिए, free volume for A, for A is equal to आजाएगा, V minus VB, और free volume for B कितना हो जाएगा बच्चो, free volume, free volume मतलब जिसमें gas घूम सकती है, volume for B, कितना हो जाएगा बच्चो, V minus V A, yes or no, अगर भई एक कमरे के अंदर आप और आपका कोई जहे अजीज, यानि आपका कोई दोस्त बैठा है, तो आप मुझे ये बताईए, उस कमरे के अंदर, उस कमरे के अंदर, आप क्या करोगे, पुरा volume आपके घूमने के लिए अवेलेबल नहीं होगा, उस में से आपको अपने जहे अजीज का volume घटाना पड़ेगा, तब बराबर होगा, तो यहाँ पर देखे, V minus VB, मतलब A, कितने volume में घूम सकता है बच्चो, A, कितने volume में घूमी घूमी कर सकता है, जल्दी से बोलिये, A, कितने volume में घूम सकता है, B के volume को छोड़कर, B के volume को छोड़कर, बाकी सारा volume हो जाएगा, और B के लिए क्या हो जाएगा, A के volume को छोड़कर सारा volume हो जाएगा, yes or no फटा फट से बोलिए बच्चो yes तो यहाँ पर हमारे पास A और B दोनों के volume आप ideal gas में क्या था ये volume negligible था ideal के लिए negligible था real के लिए negligible नहीं है this volume is called excluded volume यानि अगर एक gas molecule move कर रहा है तो वो अपने से कहीं गुना ज़ादा volume क्या करता है occupy करता है so that volume in which other molecules cannot enter due to molecular vibrations is called excluded volume तो ये रहा excluded volume ये अगर हमारे पास बच्चो यहाँ पर देखो अगर हमारे पास ये distance कितनी है this distance is r ये distance हमारे पास r है यानि radius of molecule r है तो ये volume की इस volume की radius कितनी होगी बच्चो ध्यान से देखे इस volume की radius ये जो मैं यहाँ पर black से बना रहा हूँ इस volume की radius कितनी होगी ये जो radius होगी this will be 2r ये वाली distance कितनी हो जाएगी बच्चो 2r हो जाएगी कितनी हो जाएगी 2r मतलब ये जो sphere है इसके अंदर कोई दूसरा molecule enter नहीं कर पाएगा this is called excluded volume तो excluded volume हमारे पास कितना हो जाएगा बच्चो जल्दी से बोलिए excluded volume excluded volume we excluded we excluded कितना हो जाएगा बच्चो we excluded is equal to 4 by 3 into π इन्टू यहाँ पर ये distance कितनी है 2r 2r cube जल्दी से निकालिए इससे कितना हो जाएगा we excluded this will be equal to क्या ह जाएगा बच्छो फोर बाइ ठी इन्टू पाइ इन्ट च्थार what's best में शर्कल क्या है यह क्या है सुर्कल क्या है यह क्या है जिस वॉल्म ऑफ 1 molecule यह क्या है V molecule V molecule क्या हो जाएगा बच्चों जल्दी से बोलिए एक molecule का volume कितना हो जाएगा यहां से 4 by 3 pi r cube this is equation 2 और यह हमारे पास क्या है equation 1 तो equation 1 में value रखे तो हमारे पास क्या आ जाएगा V excluded V excluded हमारे पास आ जाएगा बच्चे that will be equal to 8 into Vm यह कितनों के लिए बच्चों जल्दी से बताईए यह equation यह equation कितनों के लिए बच्चों जल्दी से बोलिए for two molecules दो molecules के लिए जो एक दूसरे को touch करने है for two molecules यह कितनों के लिए for two molecules दो molecule के लिए दो molecule के लिए यह तो एक molecule के लिए excluded volume कितना आजाएगा एक molecule के लिए excluded volume कितना आजाएगा therefore excluded volume we excluded per molecule we excluded per molecule will be equal to kитना आजाएगा बच्चो 8V molecule by 2 8V molecule upon 2 that is kitना आजाएगा 4 into volume of molecule 4 into volume of molecule मतलब समझ गए मतलब समझ गए इसका इसका मतलब ये है कि excluded volume per molecule बच्चो अगर आपको समझ में ना आया हो तो आप पूछेगा दोबारा से excluded excluded का मतलब जिसमें घुमना allowed नहीं है volume per molecule excluded volume per molecule per molecule excluded volume per molecule is equal to कितना हो जाएगा 4 into volume of molecule अब ध्यान से देखिए इसका मतलब इसमें क्या होगा बच्चो इसमें 75% क्या होगा empty यानि 75% क्या है खाली है और इसमें 25% क्या है बच्चो filled है 25% क्या है filled है समझ में आ रहा है ये चीज़ देखे ध्यान से इसमें 75% क्या है एक molecule एक molecule अपने से चार गुना वोली मौकिपाई करता है एक molecule घूमते हुए एक molecule घूमते हुए अपने से चार गुना वोली मौकिपाई करेगा जिसमें से एक में तो वो होगा और बाकी तीन पार्ट में वो नहीं होगा यानि जब gas molecule move कर रहे होते हैं तो वो अपने से तीन अपने से चार गुना volume occupy करते हैं एक में तो वो present होते हैं और तीन खाली छुड़वा देते हैं यानि ध्यान से देखें यह empty रहेगा और यह क्या रहेगा filled यहाँ पे gas molecule होगा और यहाँ पे gas molecule ना होते होगी किसी को आने नहीं देगा समझ रहे हो यह चीज जल्दी से बताईए यह बात clear या नहीं यह बात आप लोगों को clear बच्चो yes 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 तो यहाँ पर हमारे पास फड़ा फट से प्रगती इसके अलावा और कौन को ने अंकित तो बेटा जेए की x पाई यहाँ पर हमारे पास जल्दी से येस येस अर्णव बिल्कुल सही बोला आपने clear ना बिल्कुल यहाँ पर देखिए एक gas molecule अपने से चार गुना वोलिम उक्टिपाई कर रहा है जिसमें से एक में तो खुद बैठा होगा अरे अगर मैं अपने से चार गुना वोलिम उक्टिपाई करूं तो एक पार्ट में मैं रहूंगा और तीन पार्ट खाली रहेंगे तो बिल्कुल वहीं यहाँ पर दिखा है तो this is called excluded for then for one mole, एक mole के लिए, for one mole, एक mole के लिए क्या आजाएगा हमारे पास excluded volume बच्चो जल्दी से बोलिये, excluded volume आजाएगा, we excluded per mole, we excluded per mole, is termed as, इसे का आजाता है, b, b का मतलब वेंडर वाल, constant for excluded volume, this is equal to, आजाता है, 4 into na into v molecule, 4 into na into v molecule, note कीजेगा, 4 into na into v molecule, अगर हम n molecules के लिए ले रहे हैं, तो यह n भी हो जाएगा, यहाँ पर n multiply कर दोगे, तो यहाँ पर हमारे पास यह एक mole, एक mole के लिए है, यह किस के लिए है बच्चो, एक mole के लिए, for one mole, for one mole, एक mole के लिए, तो आप मुझे यह बताईए, इमानदारी से, सोच के बत बच्चो, जल्दी से बोलिए, available volume, available volume is equal to हो जाएगा, gas के लिए, which is equal to vi, available volume is equal to क्या हो जाएगा, बच्चो, vi, that will be equal to, किसके बराबर हो जाएगा, that will be equal to volume of container minus, minus कितना हो जाएगा, बच्चो, volume correction, यानि nb, volume correction minus nb, इसका मतलब ideal gas equation में आपको यह रखना पड़ेगा, ideal gas equation में आपको यह रखना पड़ेगा, ideal gas equation में आपको यह रखना पड़ेगा, तब जाकर क्या आएगा हमारे पास, excluded volume, यह क्या है बच्चो, excluded volume for nmol, nmols के लिए, कितने के लिए, nmols के लिए, excluded volume nmols के लिए, कितना आ गया हमारे पास यह आ गया तो यह value आप रख देंगे तो हमारे पास क्या होता है बच्छो जल्दी जल्दी से देखेगा तो यह हमारे पास पहली correction आ गई अब हमने आगे बढ़े बात की pressure correction की pressure correction क्या आजाता है देखो ध्यान से हमारे पास because the molecules are molecules are attracted to each other molecules एक दूसरे से attract कर रहे है and the pressure on the container will be will be less than ideal pressure of the container क्या होगा less than ideal हो जाएगा तो अगर less than ideal है तो ideal pressure लाने के लिए हमें कुछ pressure जोडना पड़ेगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा the pressure depends on the number of molecules per liter यानि volume density यानि number of particle density since two molecules are interacting with each other so effect must be squared तो हमारे पास observed pressure कितना आजाएगा ideal pressure और minus a into n by v का square आजाएगा तो यहाँ से हमारे पास equation बन गई बच्चों note कीजेगा जल्दी से जल्दी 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 फड़ाक से note कीजेगा volume correction यानि v ideal हमारे पास कितना आया v minus n b और हमारे पास p ideal कितना आया बच्चों that is equal to p real plus a n square by v square यह आ गया हमारे पास दो equation equation 1 and equation 2 on putting the values हमने values को पटक दिया किसमे p v p ideal v ideal is equal to n r t में value रखके देखे जल्दी से p ideal v ideal is equal to n r t में value पटको बच्चों value पटकते ही हमारे पास आ जाएगा p की value p plus a n square by v square यहाँ पर देखिएगा into क्या आ जाएगा बच्चों हमारे पास v minus n b is equal to आ जाएगा n r t this is called vendor wall equation इसे कहा जाता है vendor wall equation बच्चों pressure correction and volume correction के साथ में यहाँ पर यहाँ पर हमारे पास this term is pressure correction यह क्या है बच्चों pressure correction and this term denotes volume correction यह denote करती है volume correction को volume correction को यहाँ पर देखिए a क्या है हमारे पास vendor wall constant for attraction b क्या है vendor wall constant for particle size नोट कर लीजेगा एक है बच्चों यहां पर फड़ा फड़ से बताईए एस इकल टू क्या है बच्चों वेंडर वेंडर वाल वेंडर वाल्स क्या है बच्चों कॉंस्टेंट वेंडर वाल्स कॉंस्टेंट फॉर अट्राक्शन फॉर अट्राक्शन और बी मैं आपको पहल वेंडर वाल एक्वेशन फॉर रियल गैसे तो यहां पर देखेगा बच्चो यह हमारे पास बहुत इजी पीजी है इसे का जाता है वेंडर वाल एक्वेशन फॉर रियल गैसे यह रियल गैसे के लिए वेंडर वाल एक्वेशन है चलिए क्वेशन तो बनता है बच्चो यहा आप में से कोई भी जो भी इसका सही जवाब देगा उसको मेरी तरब से सावाशी मिलेगी चलिए जल्दी से बताईएगा ये रहा आपके पास time, time utilize कीजिएगा जल्दी से बताईए answer क्या होगा what will be the answer, IIT में आया हुआ question है, सुनिए, the real gas, ये हमारे पास क्या है बच्चो, real gas obeying vanderwall's equation, a graph is plotted between pvm and p axis, where vm is the molar volume, find y intercept of the graph, बताईए y intercept of the graph क्या होगा, सोच के बताना है बच्चो, चलिए time आपका start हो चुका है, जो भी आप में से समझ जाएगा, वो इसे solve कर देगा, जो नहीं समझेगा उससे solve नहीं होगा, जल्दी से बताईए बच्चो, तो यहाँ पर is it important for mains, बेटा बिलकुल, mains के लिए ही important, direct पुछा था mains में, के pressure correction बता सारी energy क्या है, kinetic energy, तो वो heat transmission की form में क्या हो जाता है, k is equal to 3 by 2 RT, temperature बढ़ाओगे तो वो energy gain कर लेंगे, इसके लावा internal energy को change करने के और भी बहुत सारे methods हैं, चलिए, तो 1 by P, बहुत बढ़िया बच्चो, बहुत बढ़िया, अभी तक, यहाँ पर देखेगा, मुहमद मॉबि कुशाल, संजीव, राधा, और अनिकेट, ओमकार, डीजे गुपता, साथ में धेर सारे बच्चों ने जवाब दिया है, तो यहाँ पर देखेगे, सब उपर से जाएगा, बेटा, concentrate नहीं करोगे तो, तो चलिए, मैं बता देता हूँ, आपको इधर देखे, हमारे पास क्य रहा है, according to real gas equation, हमारे पास है, P plus, P plus AN square by V square, एक मॉल के लिए बोल रहा है, वो शायद, एक मॉल के लिए, दो एक मॉल के लिए, तो P plus N square by V square, P plus N square by V square, into V minus NB, V minus NB is equal to NRT, तो एक मॉल के लिए क्या हो जाएगा बच्चे एक मोल के लिए हो जाएगा P प्लस A बाई V स्क्वाइर A बाई V स्क्वाइर is equal to हो जाएगा हमारे पास into V minus B is equal to RT तो यहां से हमारे पास देखिए बच्चो बहुत ध्यान से दिखना हमारे पास हमें क्या बोला गया है के PV लिया गया है PV लिया गया है किस पे Y axis पे और V लिया गया है X axis पे तो multiply कर लो multiply हमने किया तो हमारे पास आ गया बच्चो ध्यान से दिखना यह आ गया multiply करते ही PV Y axis पे और V molar X axis पे है तो यह आ जाएगा हमारे पास PV molar PV molar प्लस आ जाएगा हमारे पास a by v m b की multiply कीजिए minus p b और साथ में क्या आ जाएगा minus a b upon v molar का square is equal to हो जाएगा r t यहां से देखे बच्चो बहुत mathematical question था यह iat में पूछा गया question है तो p v m यह तो रखना है अपने y की जगे इस उकल टू बाकी मसाला उधर ले जाएगा हमारे पास r t minus a by v m minus a by v m plus a b by v m का square और minus यह आ जाएगा plus p b plus p b is equal to यह आ गए हमारे पास y is equal to m x plus c तो v m common लीजेगा आप देखो जरा ध्यान से for intercept for intercept for intercept बच्चो अगर मुझे intercept निकालना हो एक सेकिंड के लिए आप मुझे यह बताईएगा बच्चो अगर मुझे intercept निकालना है y is equal to m x plus c में अगर मुझे intercept निकालना है c की value निकालनी है तो मुझे क्या करना पड़ेगा बच्चो y हमारे पास यहाँ पर देखे अगर मुझे intercept निकालना है, यहाँ पर क्या दिया गया है PV, और यहाँ पर क्या दिया गया है बच्चो, यहाँ पर दिया गया है V, यहाँ पर क्या दिया गया है VM, तो इसका हमें पूछा गया है बताईए intercept क्या होगा तो मुझे intercept निकालने के लिए करना क्या पड़ेगा जल्दी से बताईए, intercept निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा intercept के लिए, for intercept यह maths का फंडा है, for intercept क्या हो जाएगा, x is equal to 0 तो y is equal to c आ जाएगा तो यहाँ पर देखे, इस intercept के लिए v is equal to क्या आ जाएगा, हमारे पास बच्चों जल्दी से बोलिए for intercept, यहाँ पर p दिया गया है p, तो for intercept p must be क्या आ जाएगा बच्चों, जल्दी से बोलिए intercept के लिए p क्या होना चीए, x क्या होना चीए, 0 तो अगर x 0 है अगर p क्या हो जाएगा, बच्चों, tending to 0 p tending to 0 हो जाएगा तो volume tending to infinity हो जाएगा volume tending to infinity हो गया क्या हो जाएगा यहाँ पर देखे जरा एक बार for intercept p अगर 0 रख दूँ तो v क्या हो जाएगा infinity हो जाएगा इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब होगा कि ये वाली term भी 0 हो जाएगी ये वाली term भी 0 हो जाएगी और ये वाली term भी 0 हो जाएगी तो हमारे पास intercept की value क्या आ जाएगी बच्चो जल्दी से बोलिए intercept की value यानि PVM की value क्या आ जाएगी बच्चो आ जाएगी हमारे पास RT this will be the value of intercept तो यहाँ पर answer क्या था बच्चो RT answer क्या था RT समझ गए या नहीं समझे देखो जब pressure को 0 रखूंगा तो volume independent तो है नहीं pressure से जब pressure को 0 रखूंगा मैं यहाँ पर देखिए हमें क्या बोला गया है VM molar volume where VM molar volume यहाँ पर x-axis पर pressure दिया गया है तो हमें P को 0 रखना है P tends to 0 तो V tends to infinity तो 1 upon infinity 0 हो जाएगा यह भी 0 हो जाएगा और यह भी 0 हो जाएगा और यह तो 0 होई जाएगा तो इसका मतलब यह तिनो टर्म तो 0 होगी तो PVM is equal to हो जाएगा RT बढ़िया question था यह तो यह J का simple question है बिलकुल It was very simple question of J उसे बच्चे बहुत सारे बच्चे गलत करके आए तो यह clear बिलकुल बोलो जल्दी से clear या नहीं तो answer क्या आजाएगा RT आजाएगा answer will be RT तो यहाँ पर आपसे intercept की value पूछी गई थी Y is equal to MX plus C में तो RT value थी चलिए अब जल्दी से आगे बढ़ेंगे तो must सवाल Thank you very much वेंडर वाल equation under different conditions वेंडर वाल equation under different conditions पहली condition देखो वेंडर वाल equation की बच्चो first condition पहली condition लीजे A first condition में लीजेगा बच्चो at low pressure अगर हमें low pressure पे दे दिया जाए at low pressure अगर हमें pressure low दिया जाए तो क्या होगा जल्दी से बताइए at low pressure अगर low pressure दिया गया है तो क्या होगा लो प्रेशर पे हमारे पास जल्दी से बताईए लो प्रेशर पे हमारे पास क्या होगा बच्चो लो प्रेशर पे हमारे पास प्लीज नो डाउन अगर प्रेशर लो है तो वॉलिम क्या होगा? बहुत जादा होगा अगर प्रेशर लो है तो volume क्या होगा बहुत जादा होगा low pressure V will be much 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 greater than NB इसका मतलब V minus NB is equal to क्या हो जाएगा बच्चो that will be nearly equal to V रखो value तो हमारे पास इस equation में इस equation में किसमें P plus A N square by V square into V minus NB when the wall equation में is equal to NRT इसमें आप ये value put कीज़े जरा एक बार इस equation में ये value put कीज़े जरा एक बार ये value put कीज़े तो हमारे पास क्या आजाएगा P plus A N square by V square into V into V is equal to हो जाएगा बच्चो हमारे पास NRT तो यहां से हमारे पास क्या आगया this is the vendor wall equation at low pressure ये आजाएगी हमारे पास vendor wall equation at low pressure तो यहां पर आप value put कर दोगे तो ये इसमें convert हो जाएगी तो ये हमारे पास this is vendor wall equation ये क्या बच्चो vendor wall equation है vendor wall equation at low pressure तो note कीजेगा vendor wall equation at low pressure ये आजाती है vendor wall equation at low pressure क्या आजाती है बच्चो जल्दी से देखे vendor wall equation आप में से कुछ बच्चे पूछने हैं सर intercept क्या होता है वा मेरे बच्चे नितीश तभी तो सर से जा रहा है y is equal to mx plus c में x की value 0 रखने पे जो y की value होती है that is called intercept on y axis and x की value y की value 0 रखने पे जो x की value होते है that is intercept on x axis तो ये तो आपको basic mathematics में मैं पढ़ा चुका हूँ ये मैंने lecture 1 lecture 2 में ही आपको basic maths for chemistry में पढ़ा दिया था तो मतलब कोई chances मैंने तो ने लिए अपनी तरब से आप अभी भी ले रहे हो चलिए next point पर आईए दूसरे case में case 2 लीजे बच्चो case 2 be case at high pressure at high pressure अगर pressure क्या हो जाए बच्चो बहुत ज़्यादा हो जाए at high pressure तो यहाँ पर देखेगा high pressure अगर हो जाए तो उस case में क्या होगा बच्चो अगर pressure ज्यादा हो अगर pressure हमारे पास ज्यादा होगा तो उस case में क्या होगा उस case में P will be much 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 greater than P will be much much greater than A n square by V square इसका मतलब क्या हो जाएगा that implies P plus A n square by V square will be equal to P इसके बराबर हो जाएगा P के बराबर रख दोगे तो हमारे पास Van der Waal equation आ जाएगी P into V minus NB is equal to हो जाएगा हमारे पास NRT this will be equation at यह equation आ जाएगी बच्चो high pressure पे यहाँ पे हमें clearly नज़र आ रहा है Z greater than 1 है पिछले वाले में क्या था बच्चो पिछले वाले में अगर आप देखोगे clearly नज़र आ आ जाएगा निकाल के देखे यहां पर greater than one है सोरी यहां पर greater than one आ जाएगा this will be greater than one चलिए next point की तरफ move कीजे अब यह condition देख लीजे बच्चो under different conditions अगर low pressure पे ले रहे हैं तो Z की value यह आ जाती है अगर आप high pressure पे ले रहे हो तो Z की value यह आ जाती है और अगर आप extremely low pressure पे लेते A by V हो जाएगा at extremely low pressure तो यह तीन condition है जो आपको याद रखनी है फटा-फट से आगे बढ़ेंगे बात करेंगे Monday, Tuesday, Wednesday देखे आपके सामने Thursday, Friday, Saturday तक हम आपके साथ live होते हैं बच्चो कल मैं आपको इसके उपर practice कराऊंगा आगे ना पढ़ा कर पहले practice करेंगे जब आपको confidence आना शुरू हो जाएगा तब आगे बढ़ेंगे next point पे आईए साड़े साथ बजे कल practice session होगा इसी के ऊपर next पे आएंगे बात करेंगे बच्चो questions में पहले ही share कर दूँगा आपके साथ I will share the questions well in advance so that you practice at home और उसके बाद आप lecture में आके उनके solutions देख पाएं अगर आपने अभी तक इस digital video book को explore नहीं किया है बच्चो तो फिर यार क्या किया है देखे इस digital video book का फाइदा क्या है यहाँ पर 100% free content आपको दिया गया है इस free content का फाइदा उठा सकते हो you will be surprised बच्चो के कई बार daily basis पे इसे 15 से 20 लाग बच्चे देखते कई बार 20 लाग को भी cross कर जाता है 2 million से ज्यादा बच्चे daily basis पे देखते हैं इसे तो आप सोचे 15 minimum 1.5 आप सोचे million students daily basis पे they watch these lectures तो अगर आपने अभी तक इस digital video book को explore नहीं किया है सपोज आप चाहते हैं कि आगे का कुछ पढ़ ले सपोज आपका कोई chapter चूड़ गया है तो आप यहां से live daily. यहां से आप सारे lecture access कर सकते हो और यह free है बिल्कुल आपके लिए आगे बढ़ते हैं अगर आप प्लस पे आना चाहते हो तो देखिए प्लस पे आने के multiple reason हो सकते हैं जिनमें से आप कोई एक reason the driving force for you should be chosen by you only तो यहां पर देखिए live class environment है यानि two way communication होता है classes कभी भी अप यह नहीं कर दिया कि upload कर दी वहां पर आप देख लीशेगा नहीं live teacher आएंगे आपके सामने live पढ़ाएंगे आपको बिल्कुल physical coaching की तरह है ताके आपके साथ two way communication हो जाए घर पे बैठे हुए from the safety and comfort of your home साथ में live also leaderboard इससे पता चल जाता है कि आप जो पढ़ रहे हो उसे आप क dedicated doubt clearing session जिसमें आप अपने सारे doubt clear कर सकते हो साथ में two way communication है यानि आपकी कोई भी चीज़ teacher की नजरों से बचके नहीं जा सकती साथ में देखिए आपको performance को analyze करने के लिए बहुत सारे extra चीज़े दी गई हैं यहाँ पर देखिए weekly test series है साथ में DPP's है quizzes है यह सारी चीज़े आ आएंगे बच्चों बात करेंगे इसके आगे की देखिए इंडिया के top educator यह नहीं के मैं ही पढ़ा रहा हूं यहां पर या जेव लाइड डेली की टीम पढ़ा रही है obviously हमारे अपने batches चल रहे है इवाल में emerge में इनमें आप join कर सकते हो एक first June से मैं batch start कर रहा हूं वो और J advance aspirant के लिए होगा या नहीं अगर आप non serious है तो उस batch में अगर आप join कोई serious candidate करना चाहता है तो कर सकता है तो first June से वो batch live होगा आपके सामने Igneous batch for J advance 2022 तो यहां पर देखें इंडिया के top educator आपको पढ़ाते हैं और live पढ़ाते हैं daily basis पे हजारों classes होती है from quota from Delhi from Kolkata from Mumbai from where not every part of country they are taking classes on daily basis तो यहां पर आप देखें if you want to be the best you have to learn from the best तो आपको set of faculties को choose करना है और उनके साथ जूड़ जाना है ऐसा नहीं है कि आप मेरा code यूज कर रहे तो आप मेरी classes कर सकते हो मेरा code यूज करने का मतलब है कि मुझे आपने master mentor चूज किया है उसके बाद आगे के सारे guidance मेरे आप मेरे guidance में पढ़ेंगे इसका मतलब यह नहीं कि आप मेरी classes लगा सकते हो आप multiple educator की classes लगा सकते हो साथ में देखिए इंडिया के top authors यहां पर आपको पढ़ाते हैं DC पांडे सरसे लेकर MS चोहां तक सब आपको पढ़ाएंगे यहां पर तो उनके expertise का फाइदा उठा सकते हो साथ में यह यह तो care offer अब नहीं है बच्चो आप के बाद आप क्या करेंगे plus या iconic subscription लेंगे plus में क्या है बच्चो आपको सिर्फ पढ़ाया जाता है और भी डेसारी जो facilities मैंने बताई आइकोनिक में कुछ extra facilities है जैसे एक set of dedicated set of faculties आपको दिया जाएगा जिनके guidance में आप पढ़ोगे या नहीं आपको iconic subscription में और extra facilities मिलती है साथ में रेखें यहां पर आपको multiple options दिये गए हैं एक महीने से लेकर आप 24 महीने तक यानि 24 मन्त तक का कोई भी subscription आप चूज कर सकते हो depending upon your choice यहां पर देखिए यह काम कैसे करता है यह actually Netflix की तरह जैसे काम करता है आपने एक बार subscription लिया उसके बाद आप कोई भी 24 Monds संब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं आप 1.5 Year संब्सक्रिप्शन भी ले सकते इए 18 मंत औरवर इंयर भी ले सकते हैं irresponsible क्या हम इसे पार्ट में पे कर सकते हैं बिल्कुल आप इसे 12 पार्ट में पे कर सकते हो EMI option आपको दिया गया है तो EMI option आप ले सकते हो debit or credit card से पे करके EMI option भी यहाँ पर आपको दिया गया है ताकि burden sum ना हो जाए 30,000 की जो fee है अगर आप 12,000 बारा पार्ट में पे करते हो तो आपको लगबग 30,000 परमंत के हिसाब से पे करना है तो यानि 30,000 से भी कम in fact तो उतना आपको पे करना है परमंत तो यानि आप पे कर सकते हो इसे पार्ट में भी आगे बढ़िए जल्दी से अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा बैल आइकन को अभी प्रेस हो जाना चीए ताके आपको संडे की जो क्लासेज है साथ में जो प्रैक्टिस सेशन से उनके बारे में आपको इग्जैक्ट आइडिया हो जाए कि वो कब होंगे उनकी टाइमिंग क्या होंगी साथ में अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ सेशन को लाइक नहीं किया है तो बच्चे इ अश्वनीत्यागी.i.tr यह मेरी इंस्टा आइडी है यहां पर भी आप मुछसे बात कर सकते हूँ थीरह यहां पर भी आप मुझे अप्रोच कर सकते हो ठैंक्यू वबग चलिये झाल झाल